Okay, good evening everyone and welcome to Testbook Super Coaching. आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है शुभम अग्रवाल और आज का सेशन काफी स्पेशल, क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं एक नए टेस्ट के ऊपर। पिछला सेशन काफी जानदार रहा, काफी सारे बच्चों ने उसके अंदर हिस्सा भी लिया, हर किसी ने अपने अपने आप को एनालाइज किया। पिछला सेशन ऐसा था कि जिसमें मैंने पूरा पेपर ही उठा लिया था, पेपर का ही पूरा पेपर ही पेपर का उठा लिया था, 2022 का ही पेपर उठा लिया था, और उससे हम अंदाजा लगा पाए थे कि भाई हम एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कैसा अपने आप को देख रहे हैं। लेकिन अब आज बारी है कि क्वेश्चन जो है वो अलग-अलग एग्जाम से हों, जो इंपॉर्टेंट हो सकते हैं SSC JE के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है ना, जिस तरह के क्वेश्चन। तो क्वेश्चन का जो आज का लेवल है पेपर का वो थोड़ा सा मिक्स टाइप रखा गया है। काफी डायरेक्ट क्वेश्चन भी रखे हैं, दो चार क्वेश्चन बिल्कुल अलग टाइप के भी रखे हैं, हर तरीके के क्वेश्चन को रखने की कोशिश की गई है। और कोशिश कर रहा हूं मैं कि आज के सेशन में भी आप अपने आप को बेहतर तरीके से एनालाइज कर पाए। सवाल सारे लग जाते हैं, बहुत अच्छी बात है, हमारा कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा। नहीं लग पाते हैं तो हम सीख लेंगे, क्योंकि एग्जाम के अंदर हम फिर गलती करने से बच जाएंगे। तो हर तरीके से सेशन को आखिरी तक एंजॉय करने का एक अपना ही मजा है। देखिए, मैं आपको एक चीज, मैं अभी रिसेंटली ही आ, पता नहीं मेरी किसी से बात हो रही थी तो उन्होंने एक बहुत अच्छी बात कही और शायद मैं भी इस बात को मानता हूं और आप भी मानेंगे, ठीक है ना। अगर मैं ये बात आपको बताता हूं, आप येस और नो में या फिर हार्ट साइन के साथ मुझे बता सकते हैं। बहुत सिंपली उन्होंने कहा कि देखिए जीवन में सक्सेसफुल कौन होता है, ठीक है ना। कहते हैं कि सर देखिए स्टूडेंट दो ना सर, सारे स्टूडेंट मेहनत करते हैं, सारे स्टूडेंट पेपर देने जाते हैं, ठीक है ना, बहुत सारे बच्चे हैं क्लास में आते हैं, लेकिन उसमें से चुनिंदा ही बच्चे सेलेक्ट हो पाते हैं। तो आपने कहा कि मैंने कहा ऐसा क्यों होता होगा, तो उन्होंने कहा कि देखिए सर दो तरह के स्टूडेंट होते हैं, एक होता है मजबूरी में लगा है कि अरे यार कर लेता हूं, अरे भैया। एक होता है खुशी खुशी सेशन को आखिरी तक एंजॉय भी करता है, आखिरी तक पढ़ता भी है, सीखता है और अपने आप को आगे बढ़ाता चले जाता है। अब ये चूज करना आपकी जिम्मेदारी है अपने लिए, मेरे लिए नहीं, अपने लिए, कि आप उन दो में से कौन सा स्टूडेंट हैं जो मजबूरी में पढ़ रहा है या जो एंजॉय करके आखिरी तक हर एक सवाल को लगाएगा, ठीक है ना। गलत हो जाएंगे सीखेगा, सही हो जाएंगे कॉन्फिडेंस बिल्ड करेगा और बढ़िया तरीके से एग्जाम देने चला जाएगा। तो आप चूज कर सकते हैं कि वो मजबूरी वाला या खुशी वाला, आप लिखकर भी बता सकते हैं, ठीक है ना। क्योंकि सक्सेसफुल अक्सर वही होता है, क्योंकि जो मजबूरी है वो मजबूरी में दो चार लाइन याद भी कर लेगा, जाते जाते भूल जाएगा, क्योंकि उतना प्रेशर महसूस करेगा, इतना नर्वस हो जाएगा, इतना परेशान हो जाएगा, इतना कि उसको अलग से ऑक्सीजन लगानी पड़ेगी, ठीक है। तो इतना परेशान नहीं होना है, ठीक है भाई, कर रहे हैं मेहनत, मेहनत करेंगे आगे जाएंगे, सिंपल एज that, ठीक है ना। So we have to enjoy the session, आखिरी तक करना है, इंटरेस्ट लेकर पढ़ना है, ठीक है ना। हो सकता है बहुत जगह हमें डिमोटिवेशन आए, बहुत जगह हो सकता है हमें चीजें ना आए, हो सकता है बहुत जगह सवाल गलत हो जाए, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है कि हम इंटरेस्ट लेकर हर एक क्वेश्चन को लगाएं, आखिरी तक लगाएं और उससे सीखें और आगे बढ़ें। तो चलिए आज के सेशन की शुरुआत करते हैं लाइव मॉक टेस्ट 2 के साथ, ठीक है। इसके अंदर एई से भी सवाल रखे गए हैं, जेई से भी रखे गए हैं, कुछ अपने द्वारा भी रखे गए हैं और कुछ ईएससी से लिए गए सवाल भी रखे गए हैं। अब शुरुआत करते हैं आज के सेशन के साथ। तो इसमें आपको एक जो इंपॉर्टेंट पॉइंट अपना प्ले करना है वो ये है कि आपने कितने सही सवाल लगाए, कितने गलत हुए आपसे, और टोटल आपने इस सेशन में कितने अटेम्प्ट किए, ये आपको काउंट करना होगा, ठीक है ना। Are we clear? सभी लोग क्लियर लिखकर मुझे बता देंगे कि हाँ क्लैरिटी है कि मैं काउंट करूंगा। एक पेन और पेपर लेके बैठ जाओ भैया, मैं जानता हूं तुम बीटेक और डिप्लोमा के स्टूडेंट हो, इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हो, ठीक है ना। आखिरी दिन पेन और पेपर मुश्किल से उठाते हो, मैं मानता हूं तुमने बीटेक क्रॉस कर लिया था ऐसे ही, तेरा भाई ऐसे ही कर लेता था, लेकिन अभी भाई को छोड़ दे, अभी ध्यान देना है कि राइट, रॉन्ग और टोटल अटेम्प्टेड अपने को काउंट करने हैं। सबको क्लियर है तो क्लियर लिखकर बता दें। And now let's start the session, ठीक है ना। बाकी क्लास की पीडीएफ आप लोगों को मेरे टेलीग्राम ग्रुप से मिल जाएगी, ठीक है ना। और आज क्लास के बाद वो पॉलिटी और अपना ज्योग्राफी के नॉन टेक्निकल के कैप्सूल रेडी हो गए हैं, आज रात को मैं इसी पीडीएफ के साथ साथ डाल दूंगा, ठीक है ना। और दूसरी बात, कोई बात आपको लगती है कि आपकी मुझ तक पहुंचनी चाहिए तो shubham dot agarwal dot faculty at the rate testbook dot com पर आप ईमेल करके अपनी बात मुझ तक पहुंचा सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं। इस तरह की एक प्लेलिस्ट भी आपको लगी हुई मिल जाएगी पीडीएफ, अगर कोई सेशन मिस हो गया है, रिवीजन सेशन, क्वेश्चन सेशन, किसी भी सब्जेक्ट से, पता नहीं क्यों मैं बोर्ड पे लगाता हूं उसका कलर उड़ जाता है, पीडीएफ में वापस आ जाएगा, ठीक है। तो अभी हो सकता है कि आपको दिख ना रहा हो, सिर्फ ब्लैक और ब्लू कुछ लग रहा हो कि पता नहीं क्या लिखा है, बट पीडीएफ में आपको ये लगा हुआ मिलेगा अच्छी तरीके से, ठीक है। चलिए सबसे पहले सबसे पहले क्वेश्चन के ऊपर आ जाते हैं आज के। मैच the following question है, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। Proportional wear, mottled teeth, muffle furnace, methemoglobinemia, Sustac layer, ठीक है ना। अब देखिए मेरे को एक बात अच्छे से पता है, जो मेरे को पता पता वाले हैं, जो बहुत कॉमनली पता है, उनको मैच करता हूं पहले, ठीक है ना। मॉटल्ड टीथ होता है जब फ्लोराइड का कंटेंट पानी में ज्यादा हो जाए तो मेरे दांत खराब होने लग जाते हैं, ठीक है ना। तो भाई ये फ्लोराइड के साथ होगा, बी के साथ 5 होना चाहिए, बी के साथ 5 एक ऑप्शन में, दूसरे ऑप्शन में, यानी कि ए और बी तो कट गया। फिर उसके बाद मैं कहता हूं मेथेमोग्लोबिनिया यानी कि ब्लू बेबी डिजीज, जब नाइट्रेट की प्रेजेंस पानी में ज्यादा हो जाती है, कितने से ज्यादा हो जाती है, 45 एमजी पर लीटर से ज्यादा हो जाती है, यानी कि डी के साथ 1, डी के साथ 1 एक ही ऑप्शन में, लो आंसर सी हो गया, बात खत्म, ठीक है ना। तो अगर आपको सारे नहीं भी आते हैं तो भी आप ऑप्शन की अप्रोच से बना सकते हैं अपने क्वेश्चन को, ज्यादा चिंताजनक बात नहीं है, ठीक है ना। तो सी परफेक्ट आंसर, बहुत अच्छे। For an annual flood series arranged in decreasing order of magnitude, the return period for a magnitude listed at position m in a total of n entries is. इस क्वेश्चन से हम चार क्वेश्चन सीखेंगे, ठीक है ना। अब देखिए वो कह रहे हैं कि एक एनुअल फ्लड है, सीरीज में अरेंज किया गया डिक्रीजिंग ऑर्डर के अंदर, तो रिटर्न पीरियड आपको बताना है। मैं जानता हूं कि return period T is nothing but one by P, तो प्रोबेबिलिटी आपको पता होनी चाहिए कितनी हो सकती है। इसको निकालने के तीन मेथड हैं, तीनों के फॉर्मूले आपसे एग्जाम में डायरेक्टली पूछे जा सकते हैं, Wibbell's method, California method, Hazen's method. लेकिन अभी आपको कोई मेथड तो मेंशन नहीं किया गया, तो आप बाय डिफॉल्ट विबल्स मेथड मानकर चलेंगे, and that gives T is nothing but one by P, यानी कि m upon n plus one, यानी कि it means n plus one upon m। तो रिटर्निंग पीरियड कितना हो जाएगा, n plus one upon m, and that makes C as an answer. सबको क्लियर है, ठीक है ना। तो देखिए हो सकता है इसमें काफी सारे बच्चों के जवाब गलत हुए हों, लेकिन कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, ठीक है ना। हम सीखने ही इस क्लास के अंदर आए हैं और आखिरी तक सीखेंगे, तब तक सीखेंगे जब तक हम सीख नहीं जाते। चलिए कोई बात नहीं। As per codal provisions of IS 3370, आप बताएंगे किस लिए इस्तेमाल होता है, एक इंपॉर्टेंट इंडियन स्टैंडर्ड कोड है। Cracking of the concrete can be controlled to some extent by maintain a slope filling rate of dash at first time of filling. देखिए 3370 इस्तेमाल होता है हमेशा एक ऐसे स्ट्रक्चर के लिए जो कि लिक्विड रिटेनिंग स्ट्रक्चर्स होते हैं, जैसे कि बहुत अच्छे प्रदीप साहब वाटर टैंक। और जब भी मैं उसके अंदर पहली बार स्लोप फिलिंग रेट जो रखता हूं, जब भी मैं पहली बार उसके अंदर फिलिंग करूंगा, तो इंडियन स्टैंडर्ड कोड ये रिकमेंड करता है कि पहले 24 घंटे के अंदर वो बहुत ज्यादा एक मीटर हो, not more than one metre in first 24 hours. तो इस तरह का एक आध दो नए क्वेश्चन भी हो सकते हैं एग्जाम के अंदर आपको देखने को मिले, लेकिन कोशिश करेंगे कि हम सीखें इनसे भी। चलिए और देखते हैं इससे और क्वेश्चन क्या बन सकते हैं। If a channel is protected, एक चैनल को आपने प्रोटेक्ट किया हुआ है, चैनल आप कैनाल कहना चाहें कैनाल कह सकते हैं, ठीक है ना। On the bed and side with some kind of protecting material, हो सकता है आपने वहां पर टाइलिंग कर दी हो सकता है ब्रिक की लेयर बिछा दी हो सकता है स्टोन की लेयर बिछा दी हो। The channel section can not be tough and there is no possibility of change of section और longitudinal slope, the channel is said to be. देखिए ना स्लोप चेंज हो रहा है, ना चैनल का सेक्शन चेंज हो रहा है, ना उसमें कोई टपिंग हो सकती है, यानी कि ये एक ऐसा चैनल है जो कि अपने रिजीम को परमानेंट बनाकर रखेगा, उसमें डिस्चार्ज कांस्टेंट रहेगा, ठीक है ना, उसके अंदर किसी भी तरह के पैरामीटर्स में चेंज नहीं आएगा। तो आप ये कह सकते हैं कि ये परमानेंट रिजीम कंडीशन में होगा। किसमें होगा? परमानेंट रिजीम कंडीशन में, यानी कि इसमें एक परमानेंट सोर्स ऑफ सप्लाई बनी रहेगी। बहुत अच्छे साक्षी जी। चलिए मैच द फॉलोइंग है, इस तरह से हाईवे से भी सवाल बन सकता है और पूछा भी जा चुका है एसएससी में पहले। रेलवे, सॉरी रेलवे कह रहा हूं, regulatory sign, informatory sign, warning sign, आप चाहें तो बता सकते हैं कि इनको और किस आ, नाम से जानते हैं। अच्छा, अब इसके अंदर देखिए रेगुलेटरी साइन को हम मैंडेटरी साइन कहते हैं क्योंकि ये आपको फॉलो करने ही करने होते हैं, ठीक है ना। इंफॉर्मेटरी साइंस को हम गाइड साइंस कहते हैं कि भैया दिल्ली इतना दूर है, आगे पेट्रोल पंप है, ठीक है ना। वार्निंग साइन जो बताते हैं कि आगे दिक्कत है, वार्निंग।
ठीक है। अब देखिए इंफॉर्मेटरी किसी को कोई पता होना हो, इंफॉर्मेटरी जरूर पता होता है। बी के साथ थर्ड, बी के साथ थर्ड एक ही ऑप्शन में, देखिए एक ही ऑप्शन में, तो टेंशन ही नहीं है। लेकिन फिर भी मैं बता देता हूं तीन तरह के साइन, जैसा कि मैंने बताया, रेगुलेटरी साइन जिनको मैंडेटरी साइन कहते हैं, इसमें सारे साइन सर्कुलर इन शेप होते हैं, ब्लैक कलर से लिखा होता है, व्हाइट बैकग्राउंड होता है, रेड बॉर्डर होता है, एक्सेप्ट टू, दो ऐसे होते हैं जो कि इस रूल को फॉलो नहीं करते। एक है स्टॉप साइन, बहुत ज्यादा एग्जाम में पूछा जाता है, इसका शेप क्या होता है आप बताएंगे। दूसरा है गिव अवे साइन। जनरली अगर आप देखते हैं तो आपके वार्निंग साइन ट्रायंगुलर साइंस होते हैं, लेकिन आपका यहां पर एक गिव अवे का साइन उल्टा ट्रायंगल है, इन्वर्टेड ट्रायंगल के शेप का होता है, and that is a regulatory या फिर मैंडेटरी साइन, ठीक है ना। यहां पर स्टॉप साइन का क्या शेप है, ऑक्टागोनल शेप है, वेरी नाइस वेरी नाइस, ठीक है ना। वार्निंग साइन जो हो गए, जो वार्निंग देते हैं भाई पैसेंजर की सेफ्टी के लिए भाई साहब, ठीक है ना। ट्रायंगुलर इन शेप है, again red border, white background, black colour से लिखा होता है, ट्रायंगुलर इन शेप, ठीक है ना भाई। अगला यहां पर है इंफॉर्मेटरी साइन, जो इंफॉर्मेशन देते हैं, इनको गाइड साइंस कह देते हैं। जनरली इनका जो बैकग्राउंड है वो ग्रीन कलर होता है, बहुत बार आपको ब्लू भी मिलेगा, लेकिन अगर आपसे पूछा जाए तो आप ग्रीन कहेंगे। क्या कहेंगे लिखकर बताएंगे, ग्रीन कहेंगे, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे, तो इस हिसाब से आपका परफेक्ट आंसर जैसे कि हमने अभी बनाया था बी बन जाता है, ठीक है भाई। अगला है document containing detailed description of all the items of work together with their current rate is called analysis of rates, tender या फिर शेड्यूल ऑफ रेट्स या फिर क्यूबिक रेट एस्टिमेट। तो ध्यान देने की बात है कि एक ऐसा डॉक्यूमेंट जो कि डिटेल्ड डिस्क्रिप्शन रखता है सारे आइटम्स का, उसके करंट रेट के साथ, उसको हम क्या कहते हैं, शेड्यूल ऑफ रेट बुक कहते हैं। क्या कहते हैं, शेड्यूल ऑफ रेट बुक इसको बुलाया जाता है, ठीक है। तो इस बुक का मेजर पर्पस क्या है, ताकि ये क्या कर सके, सारी जनरल स्पेसिफिकेशन, कंडीशन, क्या ट्रांसपोर्ट हुआ, कितना मटेरियल आया, कितनी लेबर इस्तेमाल हुई, उनके ऊपर कितना खर्चा हुआ, किस रेट के हिसाब से हुआ, ये हर एक आपकी entries rate of schedule book में मिल जाएगी। बहुत अच्छे। Select the correct options considering the following statement. दो स्टेटमेंट दिए गए हैं, आपको बताना है कि इनमें से कौन से स्टेटमेंट सही है, कौन से गलत हैं। The effective rainfall is uniformly distributed within its duration of specified period of time. दूसरा स्टेटमेंट कहता है the effective rainfall is distributed throughout the whole area of the drainage basin. अगर आप देखें तो आपने यूनिट हाइड्रोग्राफ जब बनाया था, क्या बनाया था लिखकर बताएंगे, यूनिट हाइड्रोग्राफ। तो यूनिट हाइड्रोग्राफ के लिए आपने माना था कि रेनफॉल जो भी हुई है उसमें जो भी इफेक्टिव रेनफॉल है आपने पूरे के पूरे एरिया में यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट कर दी थी, और पूरे एरिया, कौन सा एरिया, जो कि आपका ड्रेनेज बेसिन था, ठीक है ना, तो effectively distributed throughout the whole area. दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल परफेक्ट हैं, ठीक है ना, बिल्कुल परफेक्ट हैं। तो both the statements are ट्रू, फॉल्स लिखा है, ओहो ट्रू, ठीक है ना, दोनों स्टेटमेंट यहां पर क्या है, सही है, ठीक है। तो इस तरह से आपसे क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं और हम कोशिश करेंगे कि हर तरीके का क्वेश्चन करें। देखिए मैं जानता हूं एक बात अच्छे से, जितना मैं समझ पाया हूं, आप येस और नो में भी बता सकते हैं कि हाइड्रोलॉजिकल एक क्वेश्चन जो हैं ssc je में कम आते हैं, इसलिए स्टूडेंट्स इसके ऊपर बहुत ज्यादा ध्यान नहीं देते, ठीक है ना। तो इसलिए थोड़ा सा ध्यान देंगे कि हम इस तरह के क्वेश्चंस को इन मॉक टेस्ट की मदद से भी कवर करने की कोशिश करें। नहीं लगे, गलत हो जाए, कोई बात नहीं, ठीक है। Name the clay that is derived from volcanic ash, ऐसी क्ले जिसको वॉल्केनिक ऐश से डिराइव किया जाता है, which contains some mineral montmorillonite mineral, इसकी एक्टिविटी की वैल्यू आप बताएंगे, and also have very high values of liquid limit. देखिए ऐसी सॉइल जो है colluvial soil, glacial, hard pan, bentonite soil. Bentonite soil के दो यूज आप जरूर बताएं। देखिए बेंटोनाइट सॉइल जो है वॉल्केनिक ऐश से ही बनती है, इसमें मॉन्टमोलाइट मिनरल होता है, इसलिए high swelling and shrinkage properties दिखाती है, ठीक है ना। मॉन्टमोलाइट मिनरल की जो एक्टिविटी की वैल्यू है that is between one to seven. बहुत अच्छे प्रीति जी, ठीक है ना। ध्यान देने की बात है, इसको एक सीलेंट की तरह भी इस्तेमाल किया जाता है और इसको एक वाटर प्रूफिंग एजेंट की तरह भी इस्तेमाल किया जाता है। अक्सर ये सवाल भी एग्जाम के अंदर पूछा गया है, ठीक है। तो आप बताएंगे किसकी तरह इस्तेमाल किया जाता है, जितना कोशिश करके आज लिख सकते हैं लिख डालिए, ठीक है ना। पांच दिन बचे हैं, पांच दिन में जितनी मेहनत होगी हो जाएगी, ठीक है ना। और ये दिन आप जिंदगी भर याद रखेंगे क्योंकि मेहनत करी है, मेहनत कभी आप भूलते नहीं है। वाटर प्रूफिंग, सीलेंट, इसकी तरह हम इसको इस्तेमाल करते हैं। बहुत अच्छे, ठीक है भाई। अगर यहीं पे आपसे अलग-अलग तरीके से सवाल पूछे जाएं, जैसे कि एलुवियल सॉइल बता दो, तो एलुवियल सॉइल आपको रनिंग वाटर की वजह से फॉर्म होते हैं। Marine soil in marine environment यानी कि sea water, lacustrine soil in fresh water lakes, ठीक है ना। एओलिन सॉइल आपका ड्यू टू विंड, ठीक है ना। Glacial soil due to ice, colluvial soil due to under the influence of gravitational force, ठीक है ना। और एक आपका लुइस सॉइल बच गया, वो भी विंड ब्लोन सिल्ट है, ठीक है। तो ये सब सवाल एग्जाम में आते हैं। चलिए, the condition in which soil gets clogged by preventing oxidation due to the continuous application of waste water is called, ठीक है ना, सॉइल सिकनेस या फिर एरोबिक सिकनेस या फिर लैंड सिकनेस या फिर सीवेज सिकनेस। देखिए जब आप किसी लैंड के ऊपर लगातार वेस्ट वाटर इंप्लीमेंट करते रहते हैं और वहां पर कुछ एनारोबिक कंडीशंस डेवलप हो जाती हैं, तो वहां पर सॉइल के पोर्स क्या हैं, क्लॉग हो जाते हैं। क्लॉगिंग हो जाने की वजह से, ठीक है ना, वहां पर धीरे धीरे सीवेज वहीं डिकम्पोज करने लगता है, जिसकी वजह से कुछ गैसेस प्रोड्यूस होती हैं। वो गैसेस कौन कौन सी होती हैं आप बताएंगे, ठीक है ना। ऐसी विभिन्न गैसेस हो सकती हैं, लेकिन दो मेजर गैसेस का नाम है, एक का नाम है मीथेन और दूसरे का नाम है हाइड्रोजन डाइसल्फाइड, तीसरे का नाम है कार्बन डाइऑक्साइड। इसमें सबसे ज्यादा प्रेजेंस आपको किसकी मिलती है? सबसे ज्यादा प्रेजेंस मिलती है हाइड्रोजन डाइसल्फाइड और कार्बन डाइऑक्साइड की।
बहुत अच्छे, ठीक है। अगला चलते हैं भाई, the process of determining the plotted position of the station occupied by the plane table. Plane table ने एक पोजीशन ऑक्यूपाई कर रखी है, आपको उसकी पोजीशन प्लॉट करनी है, ठीक है ना। तो उसको प्लॉट करने के लिए by means of sights taken towards the known point, और किन्हीं दो नोन पॉइंट्स के रिस्पेक्ट में आपने अपनी पोजीशन को प्लॉट किया, तो इस मेथड को हम क्या कहेंगे? Radiation method, intersection method, resection method या फिर ट्रेवर्सिंग मेथड। देखिए अगर मैं पहले नोन पॉइंट पे खड़ा होता और अननोन पॉइंट मेरे को प्लॉट करना होता तो किससे करते आप मुझे बताइए, लेकिन ठीक है ना, और मैं वहां तक नहीं जा सकता, ठीक है ना, तो लेकिन यहां पर मैं अननोन पे खड़ा हूं, नोन के रिस्पेक्ट में अपने पोजीशन को वो कर रहा हूं प्लॉट, तो ये मैं रिसेक्शन मेथड से करता हूं। लेकिन इसकी उल्टी सिचुएशन होती तो मैं इंटरसेक्शन मेथड से करता। किससे करता? बहुत अच्छे सागर जी, इंटरसेक्शन मेथड से करता, बहुत अच्छे, ठीक है ना। Which type of flooring is suitable for use in churches, theatres, public libraries and other places where noiseless floor covering is desired. अगर आपने ssc je का प्रीवियस ईयर paper analysis सही से किया है तो आपने पाया होगा कि उसके अंदर चुनिंदा क्वेश्चन जो है आपको किससे भी मिले हैं, बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन से भी मिले हैं, ठीक है। ध्यान देने की बात यह है कि हर एक बच्चे की तरफ से एक एक लाइक सेशन में होना चाहिए। देखिए यहां पर नॉइजलेस फ्लोरिंग की बात चल रही है तो मैं किसकी फ्लोरिंग कर लूंगा, कॉर्क की फ्लोरिंग कर लूंगा, इस तरह की फ्लोरिंग। इस फ्लोरिंग का फायदा यह होता है कि ये थर्मल इंसुलेशन की कभी क्या काम करती है, ठीक है ना, ये फायर रेजिस्टेंट भी होती है, ठीक है ना, इसमें क्रैकिंग और एब्रेशन का इफेक्ट भी बहुत कम देखने को मिलता है, आसानी से गैस और लिक्विड इसको पेनिट्रेट नहीं कर पाते, ठीक है ना, इसमें दीमक नहीं लगती, ये सारे फायदे आपको देखने को मिलते हैं। लेकिन इसमें एक और टाइप की फ्लोरिंग है जिसके बारे में एग्जाम में पूछा गया था, that is linoleum flooring. आजकल आपने देखा होगा कि हम एक मैट टाइप का लेकर आते हैं और फ्लोर में बिछा देते हैं, ठीक है ना, that is nothing but एक आप उसको पॉलीविनाइल क्लोराइड फ्लोरिंग टाइप एक, एक आपकी शीट आती है, उस शीट को बिछा देते हैं, जैसा भी टेक्सचर आपको चाहिए, जैसा भी पैटर्न आपको चाहिए मिल जाता है, that is nothing but linoleum flooring, ठीक है ना। तो वो उस केस में पूछेगा तो आप बता सकते हैं, ठीक है ना। उसकी अच्छी बात यह होती है कि आप उसको इजीली रिप्लेस कर सकते हैं, इजीली लगा सकते हैं, कॉस्ट भी काफी कम हो जाती है, ठीक है। एक्सरेंसेस इन वुड are, इसको और किस नाम से जानते हैं आप मुझे बताएंगे, ठीक है ना। Defects found in trees formed due to injuries inflicted on trees when they were growing, या फिर defects which render wood suitable as a firewood only. देखिए एक्सरेंसेस को हम एक और नाम से बुलाते हैं, जैसे कि सागर साहब ने कहा बर्ल्स के नाम से। ये जनरली ट्रीज में देखने को मिलते हैं, ठीक है ना। जब भी, भी यंग एज में किसी तरह की इंजरी हो जाती है, इस तरह के बर्ल्स पड़ जाते हैं किसके ऊपर, ठीक है ना, लकड़ियों के ऊपर। और ऐसे पेड़ों से लकड़ी जो ऑब्टेन होती है वो क्या हो जाती है, कमजोर हो जाती है, इसलिए हमारे लिए डिफेक्ट है। तो ये दो स्टेटमेंट सही हैं, बट ऐसी जो लकड़ी है, ठीक है ना, वो फायरवुड के लिए सूटेबल ओनली हो, ऐसा कोई मतलब कंडीशन तो नहीं है, तो फिर हमारे पास सिर्फ दो ही आंसर यहां पर स्टेटमेंट के हिसाब से सही बैठते हैं। चलिए और थोड़ा सा कोशिश करेंगे हम लोग, ठीक है ना। ये स्टेटमेंट देखो, क्वेश्चन देखने में बड़ा लग रहा है और एग्जाम में भी ऐसा होगा, आधे से ज्यादा लोग बड़ा क्वेश्चन देखकर छोड़ देंगे, लेकिन बहुत आसान क्वेश्चन है, ध्यान देना। कहता है कि मैं एक आर्क कंस्ट्रक्शन कर रहा हूं, ठीक है ना, मेड ऑफ वॉसियर्स, यानी कि पत्थरों का बनाकर, ठीक है ना। अब कहता है चार स्टेटमेंट है, बताओ कौन से सही है, करेक्ट स्टेटमेंट बताइए। कहता है the superimposed load is transfer to the side walls only by the strength of cohesion of the mortar between the washers, यानी कि पत्थरों के बीच में जो मोटार लगा है उस मोटार की मदद से ही जो साइड वॉल है किसकी, इस आर्क की, इसमें ट्रांसफर होता है लोड नहीं। देखिए वो तो इसमें पत्थर का भी इंफ्लुएंस होगा और मोटार का भी होगा, इसलिए स्टेटमेंट गलत है। ध्यान देने की बात है। The arch may fail under crushing when the compressive stress और the thrust in it exceeds the safe crushing strength. भाई सीधी सी बात है, सेफ क्रशिंग स्ट्रेंथ से ज्यादा उसके अंदर थ्रस्ट आ जाएगी तो फेल करेगा ही यार, आर्क होता या कोई और मटेरियल होता। सही स्टेटमेंट है। Every element in the arch is subjected to compression only, बिल्कुल आर्क के अंदर सारे के सारे जो मेंबर्स हैं यहां पर ये सिर्फ कंप्रेशन में होते हैं, प्योरली अंडर कंप्रेशन, ठीक है ना, तो ये सही है। Failure of arch due to sliding of any washers past the adjacent one due to transfer shear can be avoided by reducing the height of the washer. कह रहा है कि भाई देखिए आर्क के अंदर फेलियर आ सकता है स्लाइडिंग की वजह से, ठीक है ना, और एक एडजेसेंट से दूसरे पे, कि भैया एक साइड वाला पत्थर दूसरे पे स्लाइड करके क्या हो गया, फेल करके ट्रांसफर शियर में। तो ऐसा करने के लिए, इससे बचने के लिए, अवॉइड करने के लिए मैं क्या करता हूं, हाइट ऑफ the washer यानी कि पत्थर की हाइट को घटा दूं, नहीं नहीं नहीं, बढ़ा दो। उल्टा कह रहा है, उल्टा कह रहा है भैया इंक्रीज करना है, इसलिए गलत है। तो इसमें सिर्फ दो स्टेटमेंट सही है, दूसरा और तीसरा। दूसरा और तीसरा वाला ऑप्शन क्या है, डी है। सो अपना आंसर क्या हो जाएगा, D will be the perfect answer. चलिए बहुत अच्छे आशुतोष शुक्ला जी, भाई मैच the following करिए, talus, loess, lacustrine, stratified drift. अभी अभी बताया था इसके बारे में। तालस ऐसे सॉइल को कह रहे हैं जो कि क्लूवियल सॉइल है, under the influence of gravitational force, तो ग्रेविटी वन के साथ डी। लुइस सॉइल अभी अभी बताया था, wind blown silt, wind blown silt, C होना चाहिए भाई, सी होना चाहिए, और कोई ऑप्शन बन ही नहीं रहा है, दो से ज्यादा कहीं पे पहुंच ही नहीं पाए, यानी कि आंसर ये हो जाएगा, बाकी तो देखने की जरूरत ही नहीं है भाई, ठीक है ना। अपने दो दो तीन तीन कॉम्बिनेशन ही अपना आंसर निकाल देते हैं, ऑप्शन बहुत बड़ी चीज है। चलिए बहुत अच्छे, ठीक है, अभी इस बारे में हमारी चर्चा भी हुई थी। इफ थ्री सेंट्रीफ्यूगल पंप, तीन सेंट्रीफ्यूगल पंप आपने लगा दिए, आइडेंटिकल इन ऑल रेस्पेक्ट, हर रेस्पेक्ट में एक जैसे हैं, each capable of delivering a discharge Q, और तीनों क्यू क्यू डिस्चार्ज क्या कर सकते हैं, डिलीवर कर सकते हैं against the head H and are connected in parallel, और कनेक्ट पैरेलली कनेक्ट कर दिया है। Then the resulting discharges, देखिए जब भी, भी आप कनेक्शन पैरेलल में करते हैं तो डिस्चार्ज क्या हो जाएगा, क्यू क्यू क्यू, और टोटल डिस्चार्ज बना थ्री क्यू, तो थ्री क्यू डिस्चार्ज होगा। लेकिन ध्यान देने की बात यह है कि head will be nothing but constant, same रहेगा, हेड में कोई चेंज। लेकिन अगर सीरीज में होता तो डिस्चार्ज क्यू ही रहता, बट हेड बिकम्स थ्री एच। तो सीरीज के केस में पहला आंसर बन जाता, लेकिन हमारा अभी क्या है, पैरेलल कनेक्शन है, that makes B as an answer. बहुत अच्छे जय साहब, ठीक है ना, परफेक्ट है, परफेक्ट है। चलिए ठीक है भाई, और ट्राई करते हैं। Revised estimate is prepared when the original sanctioned estimate exceeds by 10%, revision of work is up to 7%, original sanction estimate exceeds by 1%, या फिर original sanctioned estimate exceeds by 5%। इसमें दो आंसर आएंगे, एक बच्चा आंसर ए करेगा, एक बच्चा आंसर डी करेगा, क्योंकि इसमें कंफ्यूजन है, और जहां कंफ्यूजन एग्जाम में वही सवाल, ठीक है ना। ध्यान देंगे, ओरिजिनल सैंक्शन एस्टिमेट से अगर 5% से वैल्यू बढ़ जाती है तो मैं रिवाइज करता हूं, या फिर एक्सपेंडिचर जो अलॉट हुआ था उससे वैल्यू जो कि एडमिनिस्ट्रेशन ने अलॉट किया था जितना आपका और एक्सपेंडिचर उससे 10% बढ़ जाती है तो मैं रिवाइज करता हूं। यहां पर ओरिजिनल सैंक्शन एस्टिमेट के रिस्पेक्ट में पूछा गया है तो 5% and that makes D as an answer. इस केस में डी आपका एक परफेक्ट आंसर होगा। I hope confusion clear होगा, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। The minimum eccentricity in column does not exceed 0.5 times the lateral dimension. The axial load carrying capacity is reduced by 9%, 11%, 14% या फिर 15%। वो कहता है कि अगर मिनिमम इसेंट्रिसिटी जो कॉलम में है वो 0.05 टाइम्स the lateral dimension से एक्सीड नहीं करती है तो लोड कैरिंग कैपेसिटी एक कॉलम की, ठीक है ना, रिड्यूस हो जाती है कितने परसेंट से। देखिए अगर वो इस पर्टिकुलर वैल्यू से एक्सीड नहीं करेगी तो हमें एक बात अच्छे से पता है, under axial load, load carrying capacity 0.45 times of FCK into AC plus 0.75 times of FY into ASC. But जैसे ही मैं उसको कंसिडर करता हूं मिनिमम इसेंट्रिसिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है ना, तो रिडक्शन मुझे देखने को लगभग लगभग 11% का देखने को मिलता है। कितना परसेंट देखने को मिलता है? लगभग लगभग 11% का। कितना चेंज देखने को मिलता है? लगभग 11% का। This is the calculated value. आप इसको यहां पर सिर्फ इक्वेशन देख के कैलकुलेट नहीं कर सकते, आपको क्या करना होगा, एक कॉलम के केस में इसको मेंशन करना होगा, इसकी वैल्यू को इवेल्युएट करना होगा, उससे ऑब्जर्वेशन बनानी होगी, एंड द ऑब्जर्वेशन सेज कि लोड कैरिंग कैपेसिटी 11% से रिड्यूस हो जाती है। बहुत अच्छे, ठीक है, चलिए बहुत अच्छे। Which of the following tube well is inadequate for very fine sandy strata because in case screen openings are likely to get choked easily? Slotted type tube well, strainer, cavity या फिर होल टाइप ट्यूबवेल। देखिए ध्यान देने की बात यह कि आपसे तीनों से सवाल पूछे जा सकते हैं, ठीक है ना, किस किस से पूछे जा सकते हैं, तीनों टाइप के ट्यूबवेल से पूछे जा सकते हैं। मैं बताना चाहूंगा कि जो स्ट्रेनर टाइप ट्यूबवेल है ये वहां पर प्रेफर नहीं किया जाता है जहां पर फाइन सैंडी स्ट्रेटा हो, क्योंकि वहां पर चोक होने के चांसेस होते हैं, ठीक है ना। तो स्ट्रेनर टाइप में क्या होता है, जैसे ये है, बीच बीच में हमने स्लॉट दे रखे होते हैं, स्ट्रेन दे रखे होते हैं, जहां पे कंफाइंड एक्यूफर अवेलेबल होता है। लेकिन कैविटी टाइप क्या होता है, बेसिक कैविटी जहां पर आपको लो डिस्चार्ज चाहिए, ठीक है, काम चल जाएगा, ठीक है ना। ग्रेवल पैक हुए होते हैं, इसमें जाली तो वायर मैश तो नहीं लगी होती, लेकिन चारों तरफ से आपने ग्रेवल की लेयर रखी होती है जो कि सिर्फ पानी को और थोड़े फाइन पार्टिकल्स को पास होने देती है, ठीक है ना। तो यहां पर परफेक्ट आंसर आपका क्या हो सकता है, स्ट्रेनर टाइप ट्यूबवेल हो सकता है, ठीक है ना। तो स्ट्रेनर टाइप ट्यूबवेल जो है फाइन सैंडी स्ट्रेटा के केसेस में कंसिडर नहीं किए जाते या फिर सूटेबल नहीं माने जाते, ठीक है भाई। In a saturated clay layer consolidating with single drainage, the initial isochrone is, सभी बच्चों की तरफ से एक एक लाइक होना चाहिए भाई सेशन में। देखिए मैं आइसोक्रोन जब बनाए थे तो इनिशियली पोर वाटर प्रेशर जो था यू आई था और फिर फाइनली यू एफ हो गया था। T equals to zero से T equals to infinity. Single drainage system में ये कैसा था, कुछ ये, कुछ ये, कुछ ऐसा बन रहा था। एंड द शेप या फिर the path it was following is nothing but the shape of a parabola, ठीक है ना। ये पैराबोला का पाथ फॉलो कर रहे थे, that makes D as an answer. ये आइसोक्रोन हमें क्या बताते हैं, ये हमें ये बताते हैं कि एक मिट्टी के अंदर, एक सॉइल के अंदर सेम टाइम पे different layer of the soil के अंदर कितना प्रेशर काम कर रहा होगा, ठीक है ना। That means isochrone आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है भाई। मैच द फॉलोइंग करना है आपको, ब्लीडिंग, बिटीनेस, ब्लिस्टरिंग, ब्लूमिंग, ठीक है ना। और ये बताना है कि किस वजह से ये होता है। मैच करेंगे भाई सभी लोग, सभी लोग मैच करेंगे भाई, यस सभी लोग मैच करेंगे फटाफट। देखिए अगर मैं यहां पर मैच करने की कोशिश करूं, देखो मेरे को सबसे आसान जो इसमें लगता है वो लगता है ब्लूमिंग और ब्लिस्टरिंग। जैसे ब्लूमिंग है, ब्लूमिंग कब होता है, जब डेल पैचेस डेवलप हो जाते हैं। मैंने पेंट अच्छी क्वालिटी का इस्तेमाल नहीं करता हूं, तो जैसे कि appearance of white substances, patches type के डेवलप हो गए, व्हाइटिश व्हाइटिश सब्सटेंस कहीं कहीं पे डेवलप हो जा रहा है, तो डी के साथ थ्री होना चाहिए। इस ऑप्शन में इसमें है, इसमें है, यानी कि बी कट गया, हटाओ, ठीक है। फिर अगला देख लेते हैं ब्लू, ये ब्लिस्टरिंग जो है, ब्लिस्टरिंग को अगर देखा जाए तो ब्लिस्टरिंग वहां पे होता है जहां पर मॉइस्चर जो है एक पेंट की फिल्म के अंदर ट्रैप हो जाता है, जिसकी वजह से पेंट में स्वेलिंग आ जाती है। स्वेलिंग कहीं लिखा हुआ देख लो भाई, स्वेलिंग इसमें है, तो भैया डी के साथ वन होना चाहिए, नहीं सी के साथ वन होना चाहिए, सी के साथ वन यहाँ है, यहाँ है, यानी कि ये सी वाला भी कट गया, ठीक है ना। अब मेरे पास क्या बचता है भाई, अब मेरे पास बचता है ब्लीटिंग और बिटीनेस। देखिए बिटीनेस वो कंडीशन है जिसमें कि स्मॉल पार्टिकल्स प्रोजेक्ट होने लगते हैं सरफेस के ऊपर। जब क्या होता है, एक रफ सरफेस सा फॉर्म हो जाता है किसके बीच में, वर्निश और पेंट के बीच में, ठीक है ना, एक फिल्म सॉरी सरफेस और वर्निश के बीच में। तो बिटीनेस और फोर, बी के साथ फोर, बी के साथ फोर इसमें है, यानी कि एक ही ऑप्शन बन सकता है एंड डी आंसर हो सकता है, सिर्फ एक आंसर हो सकता है एंड that is D, ठीक है ना। मैंने कई सारे डिफेक्ट भी आप लोगों को पीडीएफ में भी दिए हैं, शॉर्ट नोट्स में भी दिए हैं, आप कोशिश करें कि इनका रिवीजन करें, ठीक है। चलिए, according to Indian standard, SSC JE का ही सवाल है, VG thirty grade of bitumen is suitable for which of the following seven day average maximum air temperature ranges, 20 से 30, 38 से 45, 30 से 38 या 45 से तिरपन। देखिए VG थर्टी आपसे 10, 20, 30 किसी के लिए भी पूछ लेगा, ध्यान रखेंगे, सीरीज में कोशिश करेंगे, ठीक है ना। 10 के लिए लेस देन 30, 20 के लिए 30 से 38, 30 के लिए 38 से 45, 40 के लिए greater than 45, and that makes 38 to 45 as an answer, जो कि बी हमारा एक बेस्ट सूटेबल आंसर बनाता है। बहुत अच्छे, कोशिश करेंगे गलत हो जाए लेकिन सीखेंगे इस क्लास से, ठीक है। बहुत अच्छा सवाल, एक अच्छा सवाल पेपर में जो बन सकता है। In case of simply supported rectangular beam, जिसका स्पैन लेंथ जो है एल है, loaded with a central load W, एक सिंपली सपोर्टेड बीम है, ठीक है ना, जिसपे जिसकी एल लेंथ है और बीच में उस पे एक सेंट्रल लोड डब्ल्यू लगाया है। The length of elastoplastic zone on the plastic hinge is, ठीक है ना, इलास्टोप्लास्टिक जोन की आपको क्या बतानी है, लेंथ बतानी है कि किस लेंथ पर ये इलास्टोप्लास्टिक जोन बन जाएगा। देखिए सिंपली सपोर्टेड बीम के अलावा कोई भी बीम पर पूछ सकता है। सिंपली सपोर्टेड बीम में कितना होता है, one minus one by S. S क्या है यहां पर, शेप फैक्टर, रेक्टेंगुलर बीम है तो शेप फैक्टर कितना होगा, 1.5। ध्यान देने की बात यह है कि ये 1.5 माइनस वन बाय 1.5 हो जाएगा, 0.5 बाय 1.5 that makes 1 by 3, ठीक है ना, और ब्रैकेट में L, that makes 1 by three L, 1 by three L मतलब एल बाय थ्री हो जाएगा, ठीक है ना, कितना हो जाएगा, एल बाय थ्री हो जाएगा। बहुत अच्छे, तो आपसे किसी भी केस में पूछे, जैसे मान लेते हैं यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड लगा देता तो आप इसमें क्या करते, अंडर रूट लगा देते, ठीक है ना। अगर आपसे कैंटिलीवर बीम के लिए पूछता तो सेम रहता जैसे सिंपली सपोर्टेड बीम के लिए है, और साथ के साथ अगर कैंटिलीवर बीम में भी यूडीएल लगा देता तो सेम रहता, ठीक है। तो आपसे किसी भी केस में पूछेगा, आपसे शेप फैक्टर की वैल्यू भी पूछ सकता है, तो शेप फैक्टर I section के लिए बताएंगे सभी लोग 1.12 से 1.15, ठीक है ना। आपसे किसके लिए बोलता है, एक हॉलो सर्कुलर सेक्शन के लिए, तो 1.27 लिखेंगे फटाफट, ठीक है ना। आपसे सिर्फ सर्कुलर सेक्शन के लिए बोले तो 1.7, डायमंड सेक्शन के लिए बोले 2, ट्रायंगुलर सेक्शन के लिए 2.34, टी सेक्शन के लिए 1.8। सबके लिए जिसके लिए पूछेगा आप बताने में पूरी तरह से सक्षम हैं, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे, अगला ट्राई करते हैं। Classified the soil sample if it has an exchangeable sodium percentage ESP of 16%. Electrical conductivity is 3.2 milliohms per centimeter and a pH of 9.5. देखिए ध्यान दीजिएगा, अगर pH साढ़े आठ से दस के बीच में है, ठीक है ना, सिर्फ pH ही बता देगा, अगर साढ़े आठ से दस के बीच में है तो ये एल्कलाइन सॉइल है, साढ़े आठ से दस के बीच में है तो ये एल्कलाइन सॉइल है। बात खत्म, बात खत्म है भैया, बात खत्म है, ठीक है ना। और मैंने आप लोगों को इरिगेशन के जो शॉर्ट नोट्स दिए उसके अंदर भी ये टेबल दी है, ठीक है ना। उसमें क्वेश्चन सेशन में ये क्वेश्चन भी कराया था। आज गलती का मतलब है या तो आपने सेशन नहीं किया या आपने रिवीजन नहीं किया, ठीक है। लेकिन जिन्होंने सही किया है वो कॉन्फिडेंस को बिल्ड करेंगे, जिन्होंने नहीं किया है वो अपने सवाल को सही करेंगे और अपने आप को बेहतर बनाएंगे, ठीक है। चलिए, in limit state design method as per IS 456, the limiting value of depth of neutral axis for FY 500 newton per mm square grade of steel shall be. देखिए मैं जानता हूं कि एक्सियल लिमिटिंग की जो वैल्यू है वो कितनी होती है, केडी होती है, और के की वैल्यू किस पर डिपेंड करती है, ग्रेड ऑफ स्टील पर डिपेंड करती है। 250, 415, 500, 0.53, 0.48, 0.46, यानी कि ये बन जाएगा 0.46 टाइम्स ऑफ डी, ठीक है ना। तो यहां पर के की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 0.46 हो जाएगी फॉर Fe 500। कितनी हो जाएगी, 0.46 फॉर Fe 500। बहुत अच्छे, ठीक है। अगला सवाल यहां पर क्या हो सकता है, असर्शन रीजन का भी हो सकता है पेपर में। कहता है the relationship between load, shear force and bending moment in beams are quite useful when investigating the shear forces and bending moment throughout the entire length of the beam. कह रहे हैं कि जब मैं, अ, लोड लगाता हूं, shear force और ये बेंडिंग मोमेंट एक बीम में निकालता हूं, तो ये मेरे लिए बड़ा काम का रहता है जब भी मैं shear force और बेंडिंग मोमेंट का एनालिसिस करता हूं एक बीम में, ठीक है ना। कहते हैं रीजन कहता है the relationship are helpful in constructing the shear force and bending moment diagram. क्या ये हेल्पफुल रहते हैं एसएफडी और बीएमडी बनाने के लिए? बिल्कुल सही कह रहा है कि भाई साहब मैं इसीलिए बनाता हूं ताकि shear force और बेंडिंग मोमेंट एनालाइज कर सकूं, उसकी मदद से डायग्राम बना सकूं और पूरी बीम पर देख सकूं कहां पर मिनिमम कहां पर मैक्सिमम shear force काम कर रही है, कहां पर बेंडिंग मोमेंट काम कर रहा है। यानी कि असर्शन भी सही है, रीजन भी सही है और इसका ये करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है। बहुत अच्छी।
तो आंसर क्या हो जाएगा? परफेक्ट है, बहुत बढ़िया, ठीक है। Which of the following material are used as landfill sealant? भाई आप क्या कर देते हैं, बहुत सारा कूड़ा जमा कर देते हैं एक लैंड के ऊपर, लैंडफिल मेथड आपने इस्तेमाल किया था डिकम्पोजिशन के लिए। For the control of gases and leachate movement, उसमें से कुछ गंदे लिक्विड, टॉक्सिक लिक्विड जो है वो ग्राउंड में ना चले जाएं, तो आप क्या करते हैं वहां पे सीलेंट्स का इस्तेमाल करते हैं, वाटर प्रूफिंग एजेंट्स का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है ना। गैसेस ज्यादा निकल के बाहर ना जा पाए तो आप इस तरह के सीलेंट्स का इस्तेमाल करते हैं। तो वो कौन से हैं? लाइम है? नहीं। सैंड है? नहीं। बेंटोनाइट तो मैंने आज ही बताया था आपको सेशन में कि सीलेंट की तरह काम करता है, आप ही ने कहा था। फ्लाई ऐश नहीं। ब्यूटाइल रबर काम कर सकता है। तो तीन और पांच, तीन और पांच में एक सी एज एन आंसर, ठीक है ना, थर्ड हमारा राइट आंसर होगा। बहुत अच्छे, ठीक है। Following zones are formed in a polluted river under the self purification process. Zone of clear water, zone of active decomposition, zone of recovery, zone of pollution. देखिए मेरे को एक चीज अच्छे से पता है कि जोन ऑफ क्लियर वाटर सबसे आखिरी में होगा जब डिकम्पोजिशन पूरी तरह से हो जाएगा, ठीक है ना। सबसे पहले मैंने पोल्यूशन किया होगा, फिर उसके बाद एक्टिव डिकम्पोजिशन हुआ होगा, फिर उसके बाद रिकवरी होगी, यानी कि पोल्यूशन पहले होना चाहिए, ठीक है ना। फिर एक्टिव डिकम्पोजिशन जोन मिलेगा, उसके बाद रिकवरी होगी, यानी कि आंसर बी होगा, ठीक है। तो हमने एक क्या कहा था कि भाई इस जोन को मैं जब रिवर के अंदर क्या करता हूं, ठीक है ना, गंदा वेस्ट डाल देता हूं, ठीक है, तो क्लियर वाटर में जाकर ये मिल जाता है, जिसकी वजह से डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन घटता चला जाता है और घटकर एक्टिव डिकम्पोजिशन जोन में जीरो परसेंट तक चला जाता है, ठीक है ना। उसके बाद रिकवरी जोन में ये वापस इवॉल्व होकर हंड्रेड परसेंट सेचुरेशन पर वापस आ जाता है, ठीक है ना। Yes, very nice. Bela, Rahil, PM, PM Modi तो नहीं हो, ठीक है, एनटीआर मीना, चलिए बहुत अच्छे, ठीक है भाई। मैच द फॉलोइंग है भाई, मैच द फॉलोइंग है, आपको ये बताना है, ठीक है ना, कि भाई ये applied load, shear force, moment, slope, ठीक है ना, ये भाई किस तरह से आप रिप्रेजेंट करते हैं। तो भाई करेक्ट, इसको याद रखने का बहुत सिंपल सा तरीका मैंने बनाया हुआ है, जिसको नहीं पता वो नहीं पता लिख सकता है, सिंपल सिंपल। देखिए मैंने इसका सिंपल तरीका बनाया हुआ है, S M V W, S M V W, ठीक है ना। स्लोप जो है, ठीक है ना, पहला derivative d y by d x, moment जो है वो दूसरा derivative del square y by del x square, ठीक है ना। शियर फोर्स जो है तीसरा derivative del cube by del x cube, और जो लोड है आपका applied load d to the power four d y by d to power d x की पावर फोर। अब देख लो भाई जो सही बैठे भाई, ठीक है ना। तो स्लोप के साथ ये होना चाहिए, स्लोप के साथ ये होगा, एस डी के साथ वन, डी के साथ वन, एक्स में इसमें ये कट गया, ये कट गया, ठीक है ना। फिर उसके बाद अपना मोमेंट के साथ स्क्वायर, ठीक है ना, मोमेंट के साथ स्क्वायर यानी कि थ्री होना चाहिए, सी के साथ थ्री होना चाहिए, सी के साथ थ्री इसमें है, इसमें है, ये तो हो नहीं सकता था, तो आंसर सी बन जाएगा, ठीक है ना। थर्ड ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा, बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा, बहुत अच्छे, ठीक है। तो देखिए आपसे मल्टीपल शॉर्टकट्स हमें अपने खुद डेवलप करने पड़ते हैं। बहुत बार हम एक्सपेक्ट करते हैं कि कोई हमें बना कर दे देगा शॉर्टकट, ठीक है बना कर दे दे, ठीक है अपने हिसाब से बना लो, ठीक है ना। चलिए बहुत अच्छे, ठीक है। Which of the following statement are correct with reference to the road formation width? Road formation width के रिस्पेक्ट में चार स्टेटमेंट दिए हैं, आपको बताने हैं कौन से सही स्टेटमेंट है, ठीक है। It is the bottom width of the embankment, नहीं एम्बैंकमेंट की बॉटम विड्थ नहीं होती है क्योंकि रोड फॉर्मेशन के अंदर भाई ये आ जाएगी, ठीक है ना, जिसके अंदर अगर मैं एम्बैंकमेंट की विड्थ देखता हूं तो ये है एम्बैंकमेंट की विड्थ, तो इसके अंदर ड्रेन का जो क्या कहते हैं हिस्सा है वो तो हम लेते नहीं, तो ये हो जाएगा गलत। What it is the bottom width of the cutting, cutting में होती है, कटिंग में बॉटम विड्थ होती है, ठीक है ना। तो भाई इसके अंदर शोल्डर भी आ जाते हैं और कैरिजवे की विड्थ भी आ जाती है, कटिंग में होती है, एम्बैंकमेंट में नहीं होती। It is inclusive of the width of the shoulder, अभी अभी बताया शोल्डर लेते हैं। Inclusive of the width of the side drain, अभी अभी बताया साइड ड्रेन नहीं लेते हैं। तो सेकंड और थर्ड होगा, सेकंड और थर्ड जो है वो सी ऑप्शन बनाता है। बहुत अच्छे, ठीक है भाई। और देख लेते हैं, as per codal provisions of IS 3370, किसके लिए इस्तेमाल करते हैं आप बताएंगे। Minimum grade of concrete for the RCC and PCC water tank are respectively, लिखा हुआ है कि भैया लिक्विड रिटेनिंग स्ट्रक्चर जैसे कि वाटर टैंक में इसका इस्तेमाल करते हैं, ठीक है ना। अब आपसे पूछ सकता है कि अगर मैं ये टैंक में पीसीसी का काम कर रहा हूं, आरसीसी का काम कर रहा हूं, प्री स्ट्रेस कंक्रीट का काम कर रहा हूं, तो मिनिमम ग्रेड ऑफ कंक्रीट क्या इस्तेमाल करूंगा। देखिए ध्यान दीजिएगा, ठीक है ना। पहले तो मैं आपका आंसर जानना चाहूंगा। ए बी सी एक्सपेक्टेड था, ए बी सी डी सारे ही आ जाएंगे, ठीक है, वैसा ही हुआ। चलिए फिर भी कोशिश करते हैं जानने की। इंडियन स्टैंडर्ड कोड अपने टेबल नंबर वन में सीधे सीधे कहता है कि प्लेन सीमेंट कंक्रीट में कम से कम एम ट्वेंटी इस्तेमाल करिए, आरसीसी में कम से कम एम थर्टी इस्तेमाल करिए, और प्री स्ट्रेस कंक्रीट के लिए जो कि क्वेश्चन में नहीं दिया लेकिन पूछा जा सकता है एम फोर्टी इस्तेमाल करिए। तो आरसीसी के लिए थर्टी और पीसीसी के लिए ट्वेंटी, तो थर्टी ट्वेंटी थर्टी ट्वेंटी यानी कि B will be the right answer. B आपका है भाई एक परफेक्ट आंसर बनेगा। अब देखिए इसमें यह पूछ लिया तो इसको पूछने में भी बहुत ज्यादा समय नहीं लगाएगा कि मिनिमम सीमेंट कंटेंट एक वाटर टैंक में जब आप बना रहे हो तो प्लेन सीमेंट कंक्रीट के वर्क में कितना सीमेंट कंटेंट इस्तेमाल करोगे, तो minimum cement content per cubic metre of work is 250 KG लिखेंगे 250, 320, 360, पीसीसी, आरसीसी और पीएससी कितने लिखेंगे, क्या कहते हैं दोबारा लिखेंगे भैया, ढाई सौ, तीन सौ बीस, तीन सौ साठ, ढाई सौ, तीन सौ बीस, तीन सौ साठ, ठीक है ना। ये दोनों के पूछे जाने के चांसेस बहुत ज्यादा रहते हैं, ठीक है भाई।
Arrange the order of permanent adjustment of the theodolite, ठीक है ना। मैंने इसका ऑर्डर भी आपको शॉर्ट नोट्स में भी लिख कर दिया था कि भाई ये कुछ आप परमानेंट जब एडजस्टमेंट करते हैं तो किसी ऑर्डर में करते हैं, तो वो ऑर्डर क्या है, ठीक है ना। तो आपको सीक्वेंस में बताने हैं, नंबरिंग को सीक्वेंस में लगाना है। देखिए सबसे आखिरी में वर्टिकल आर्क टेस्ट होता है, ये तो क्लैरिटी है। तो छठा, छठा और छठा, यानी कि ये बाहर। सबसे पहला जो हम करते हैं वो प्लेट लेवल टेस्ट ही करते हैं, यानी कि पहला, पहला और पहला, यानी कि ये भी बाहर। दूसरा जो हम करते हैं वो होता है अपना क्या, क्रॉस हेयर रिंग टेस्ट। तो भाई दूसरा यहां आ गया, यानी कि डी आंसर हो जाएगा, और कोई है ही नहीं, ठीक है ना, और कोई है ही नहीं। फिर भी मैं इसकी पूरी टेबल आपको दे देता हूं। सबसे पहले प्लेट लेवल टेस्ट, फिर cross hair ring test, then azimuth test, then spire test, then bubble tube test, then vertical arc index test, ठीक है ना। किस रीजन की वजह से करते हैं, ये सारे रीजंस भी मैंने मेंशन किए हैं। इनसे जो सबसे ज्यादा जो दो पूछे जाते हैं वो है एक एज्यूमिथ टेस्ट और एक है स्पायर टेस्ट। ये दोनों आप घोल के पी जाइए एग्जाम के लिए, ठीक है ना। ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोनों एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। चलिए बहुत अच्छे, और कोशिश करते हैं। Strength of a riveted lap joint is equal to its shear strength, bearing strength, tearing strength, या फिर तीन ही ऑप्शन है। देखिए लैप जॉइंट की जब स्ट्रेंथ निकालता हूं तो प्लेट और देखिए रिवेटेड है, रिवेट की bearing strength of rivet, shearing strength of rivet, ठीक है ना, और टीयरिंग स्ट्रेंथ ऑफ प्लेट, इन तीनों में से जो भी छोटी होती है, least of ABC, least of ABC मतलब ये तो आंख बंद करके आंसर है, ठीक है। चलिए least of ABC, okay very nice. Muskingum method is used in hydrologic reservoir routing, hydrologic channel routing, hydraulic channel routing या hydraulic reservoir routing. Yes everyone please let me know. और एक मुझे ये भी बताएंगे, क्योंकि मैंने आपसे एक सवाल, मतलब एक काम करने के लिए कहा था सेशन की शुरुआत में कि आपको काउंट भी करते रहना है कि कितने टोटल क्वेश्चन हुए, कितने गलत हुए, कितने सही हुए। तो अभी मेरा आपसे एक सवाल है कि अभी तक हमने टोटल क्वेश्चन कितने कर लिए? यस एवरीवन, कितने टोटल क्वेश्चन किए हमने अभी तक, कितने टोटल क्वेश्चन कर लिए हमने? एक दूसरे को देखकर बता रहे हो। कई लोग 33 कह रहे हैं, कई लोग 32 कह रहे हैं। अच्छा क्या कह रहे हो, नहीं बताऊंगा। <laughs> अरे भैया जानदार लोग हो भाई तुम।
ठीक है ना, ज्यादातर का कहना है कि 33, चलिए हो सकता है 33 या 32 33 लगभग, ठीक है। चलिए जब 50 हो जाएंगे तो आप मुझे बताएंगे, ठीक। देखिए मस्किंगम मेथड का इस्तेमाल जो है वो खासकर हाइड्रोलॉजिक चैनल राउटिंग में किया जाता है, ठीक है ना। किसमें किया जाता है? हाइड्रोलॉजिक चैनल राउटिंग में इसका इस्तेमाल किया जाता है। बहुत अच्छे, ठीक है, बहुत बढ़िया। Consider the following energies associated with Pelton turbine. अभी दो दिन पहले कराया है आपको कि भैया पेल्टन टरबाइन एक कैसा टरबाइन होता है, आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। दूसरी बात, इस टरबाइन के अंदर हम क्या कर रहे थे, ठीक है ना, जो भी पोटेंशियल एनर्जी स्टोर की हुई थी डैम ने, उसको पहले काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट कर रहे थे, फिर काइनेटिक एनर्जी से किसमें कन्वर्ट कर रहे थे, मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर रहे थे, यानी कि P K M, P K M, P K M three one two नहीं three two one, three two one, ठीक है ना। तो सी आपका परफेक्ट आंसर बनेगा, ठीक है ना। पोटेंशियल उसको काइनेटिक में, उसको मैकेनिकल एनर्जी में। बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया, ठीक है भाई। अगला है हमारे पास as per I S four five six two thousand the unsupported length of the column whose one end is unrestrained in any given plane shall not exceed, ठीक है ना, शैल not exceed, किससे एक्सीड नहीं करना चाहिए भाई, हंड्रेड बी बाय डी है, hundred B cube by D है, hundred D square by B है, हंड्रेड बी। देखिए इसमें दो तरह से सवाल पूछा जाता है, एक कहता है कि एंड are restrained, ठीक है ना, तो एंड रिस्ट्रेन्ड है तो उस केस में 60 टाइम्स the least dimension से एक्सीड नहीं करना चाहिए, लेकिन उसने कह दिया वन एंड, वन एंड के केस में IS code क्या कहता है, hundred B square by D, hundred B square by D. हालांकि यहाँ पे कंफ्यूजन होने के चांसेस ही नहीं थे क्योंकि 60 times of the least dimension option में है भी नहीं, तो कंफ्यूजन तो तब डेवलप होता। अब तो ये वाली सिचुएशन होगी कि भाई पढ़ा ही नहीं था, ठीक है ना। चलिए, review the following statement and select the most appropriate option. In theodolite, lower plate is attached to the outer spindle and it carries a horizontal circle at its beveled edge. देखिए अगर मैं यहां पर बात करता हूं तो लोअर प्लेट जो होती है, ठीक है ना, अगर आप देखेंगे तो वो आउटर स्पिंडल के साथ होती है, जैसा कि इन्होंने भी कहा है कि lower plate is attached to the outer spindle और इस पे हॉरिजॉन्टल सर्कल लगा होता है, जिससे कि आप क्या लेते हैं, हॉरिजॉन्टल एंगल की रीडिंग लेते हैं। सही स्टेटमेंट है भाई, ठीक है। दूसरा कहता है the upper plate is attached to the inner axis, upper plate जो होती है वो इनर एक्सिस के साथ अटैच्ड होती है, बिल्कुल सही बात है, ठीक है ना। It carries vernier with magnifier at least two extremity diametrically opposite, ठीक है ना, डायमेट्रिकली ऑपोजिट होती है क्योंकि भाई आप इससे क्या करते हैं, या तो लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड की रीडिंग, हाँ परफेक्ट है, ये भी ट्रू स्टेटमेंट है, दोनों, हाँ दोनों सही है, तो बोथ the statement सही होंगे ना, ठीक है, both the statements are true, ठीक है ना, दोनों स्टेटमेंट आपके बिल्कुल परफेक्ट हैं। हिमांशु शर्मा जी बहुत अच्छे, इसके एक एक पार्ट आपको लेवल पता होने चाहिए, क्योंकि एक पेपर में एज it is ये डायग्राम ले दिया गया और इसका जैसे बोल दिया कि टेन नंबर वाला बताओ कि किसको डिनोट कर रहा है, या पांच नंबर वाला बताओ किसको डिनोट कर रहा है, एज it is exam में आया था। चलिए, the ratio of maximum shear stress and average shear stress in a circular section is. देखिए अगर सर्कुलर सेक्शन में कहता है तो टाउ मैक्स जो है वो four by three times of tau average रहता है। आज अगर ये क्वेश्चन किसी का गलत हुआ है ना दोस्त, मतलब पहला मॉक भी उसने नहीं करा। कल मैंने कल के मॉक में भी ये क्वेश्चन रखा था और हर साल ssc je में इस तरह का एक क्वेश्चन आता है। रेक्टेंगुलर सेक्शन में कितना होता है? Three by two, circular section में four by three. According to CPWD, Central Public Work Department, Government of India, while doing the measurement in concrete work, no deduction shall be made for opening up to an area of 0.5 meter square, 0.1 meter square, 0.01 meter square या फिर 1 मीटर स्क्वायर। देखिए आप कोई भी, मैंने आपको क्या बताया था, आप कोई भी मैसनरी वर्क करें, चाहे वो कंक्रीट मैसनरी हो, चाहे वो स्टोन मैसनरी हो, चाहे वो ब्रिक मैसनरी हो, no deductions will be made for the value up to 0.1 metre square, up to 0.1 metre square या फिर स्क्वायर मीटर कह सकते हैं, या फिर 1000 सेंटीमीटर स्क्वायर कह सकते हैं। ठीक है, तीनों, ये तीनों के लिए एप्लीकेबल है, स्टोन वर्क के लिए भी, ब्रिक वर्क के लिए भी और कंक्रीट वर्क के लिए भी। चलिए, the concrete, the correct order of steps involved in preparation of brick earth for clay brick manufacturing process is. Uh, clay brick manufacturing करनी है, पहले मिट्टी को तैयार करोगे, उसी के प्रोसेस दिए हुए हैं। सबसे पहले आप क्या करोगे, जमीन को खोदोगे, डिगिंग करोगे, डिग, आ, फिर उस सॉरी अनसॉइलिंग करोगे, फिर डिगिंग करोगे। ठीक है ना, अनसॉइलिंग कर देते हैं, अनसॉइलिंग कर दी, फिर डिगिंग कर दी, तो इसके बाद सीधे टेम्परिंग दे दी, फिर वेदरिंग है, फिर ब्लेंडिंग है, लास्ट में टेम्परिंग होती है। सी ऑप्शन है, आसानी था फिर तो बहुत, ठीक है ना, सी परफेक्ट आंसर है। मतलब ये तो गलती होनी ही नहीं चाहिए कि भाई सबसे पहले अनसॉइलिंग करूंगा, कितने डेप्थ, कम से कम 20 सेंटीमीटर के ऊपर की सॉइल हटा दूंगा। डिगिंग कितनी डेप्थ तक करते हैं आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। फिर क्लीनिंग की जाती, क्लीनिंग की जाती है, फिर वेदरिंग की जाती है, फिर ब्लेंडिंग की जाती है, लास्ट टेम्परिंग। टेम्परिंग को और किस नाम से जानते हैं आप मुझे बताएंगे, ठीक है ना, किस मशीन में की जाती है आप मुझे बताएंगे। डिगिंग की जाती है 60 से 120 सेंटीमीटर की डेप्थ तक, ठीक है ना। और मैं ही इसी टेम्परिंग को नीडिंग के नाम से भी जानता हूं, इसी को पगिंग के नाम से भी जानता हूं इसको, क्योंकि इसको पग मिल में किया जाता है। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, ठीक है। The damage material on the surface of the road which is removed by rubbing और चिपिंग एक्शन is called. भाई मान लेते कुछ डैमेज मटेरियल है रोड के ऊपर, कुछ रोड कुछ हिस्सा खराब हो गया है भाई, ठीक है ना, अब आप उसको हटाना है तो आप उसको रब करके या चिपिंग एक्शन की वजह से क्या कर रहे हैं, हटा रहे हैं, तो उसको क्या कहते हैं, रटिंग कहते हैं, एब्रेशन कहते हैं, एट्रीशन कहते हैं, स्ट्रिपिंग कहते हैं। तो देखिए मैं रब करके, रब करके हटा रहा हूं, मतलब एब्रेशन इफेक्ट लगा रहा हूं। क्या लगा रहा हूं? एब्रेशन इफेक्ट लगा रहा हूं। Simple as that, simple as that. बहुत अच्छे। If the magnetic bearing of the line is 48 degrees 24 minutes and the magnetic declination is a 5 degree 30 minutes east, then the true bearing is। देखो मैं जानता हूं कि ट्रू बियरिंग जो होती है वो magnetic bearing plus minus delta होती है। मैग्नेटिक बियरिंग जो दी है 48 डिग्री 24 मिनट दी है। अब मैं प्लस लगाऊं या माइनस इस बात पर निर्भर करता है कि डिक्लिनेशन ईस्ट में है या वेस्ट में। वेस्ट में माइनस, ईस्ट में प्लस। किसमें हुआ है? ईस्ट में हुआ है, प्लस लगा दो 5 डिग्री 30 मिनट, ठीक है। तो ये बैठ जाएगा चार पांच चौवन डिग्री, ठीक है ना, चौवन वाले दो ऑप्शन है, ठीक है ना। ये बैठ जाएगा अड़तालीस तिरपन डिग्री, तिरपन डिग्री चौवन मिनट, तिरपन डिग्री चौवन मिनट, यानी कि C will be the right answer, ठीक है। तो ट्रू बियरिंग उस लाइन की क्या होगी, ठीक है ना, तिरपन डिग्री चौवन मिनट होगी। बहुत अच्छे, चलिए और ट्राई करते हैं। The design of bending strength of a laterally supported beam subjected to low shear force is given by MD, beta B, ZP, FY by gamma M naught, where beta B, ZP, FY and gamma M naught are of usual meanings, जो usual meanings इनके होते हैं। कहता है the value of beta B for plastic, ठीक है ना, प्लास्टिक और कॉम्पैक्ट सेक्शन, सेमी कॉम्पैक्ट के लिए भी आपको बताना है। देखिए प्लास्टिक सेक्शंस के लिए इसकी वैल्यू जो होती है वो वन होती है, कॉम्पैक्ट सेक्शंस के लिए इसकी वैल्यू वन होती है, सेमी कॉम्पैक्ट सेक्शंस के लिए जेडी बाय जेडपी होती है। तो भैया उसमें से प्लास्टिक और कॉम्पैक्ट के लिए पूछा है, one and one, D answer हो जाएगा। क्या हो जाएगा? डी आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। क्या हो जाएगा? डी आंसर हो जाएगा। सभी बच्चों की तरफ से सेशन में एक एक लाइक होना चाहिए भाई, ठीक है भाई। और कोशिश करते हैं भाई, ठीक है। Which of the following is considered in calculating plinth area. पिछले साल ssc je में सिमिलर क्वेश्चन आया था, सेम नहीं, ये नहीं, लेकिन इसी टॉपिक से, ठीक है। देखिए प्लिंथ एरिया वो एरिया है जिसे मैं बिल्टअप एरिया कहता हूं, जितने एरिया में मैंने स्ट्रक्चर को एक उस प्लॉट में बनाया है, उसमें एक्सटर्नल वॉल, इंटरनल वॉल और जनरली बिल्डिंग के हर कंपोनेंट को इंक्लूड किया जाता है, लेकिन ना उसमें कोई कोर्टयार्ड एरिया आता है, ठीक है ना, ना उसमें किसी तरह का ओपन एरिया लिया जाता है, ना उसमें कैंटिलीवर पोर्च को इंक्लूड किया जाता है, ना किसी एडिशनल फ्लोर को इंक्लूड किया जाता है, ना ही उसके अंदर किसी तरह के स्पाइरल स्टेयर केस को इंक्लूड किया जाता है, ना उसके अंदर कोई सैनिटरी शाफ्ट इंक्लूड किया जाता है जिसका एरिया दो मीटर स्क्वायर से ज्यादा हो, ठीक है ना। साथ के साथ आपको इस बात का भी ख्याल रखना है कि जब भी, भी दो स्ट्रक्चर एक दूसरे के साथ मिले हुए हों और उनके बीच की एक कॉमन दीवार हो तो 50% दीवार आपके पड़ोसी के एरिया में जाएगी और 50% आपके एरिया में जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से इसके ऊपर सवाल पूछे भी जाते हैं और लॉफ्ट का एरिया भी कंसिडर नहीं किया जाता, ये भी ध्यान रखेंगे। तो दोनों ही नहीं करते, neither one nor two, neither one nor two, neither one nor two, जो जितने भी मैंने आपको बताया वो सब यहां पर लिखे हुए हैं, ठीक है। अच्छा एक और रह गया बालकनी एरिया, बालकनी एरिया भी कंसिडर नहीं करते हम, ठीक। चलिए बहुत अच्छे। अब देखिए बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, बहुत सिंपल सवाल है और मतलब जानदार सवाल है। देखते हैं भाई, कहता है कि एक मैप, कंटूर मैप है, ठीक है ना, किसका, पॉन्ड का, एक पॉन्ड है उसका कंटूर मैप है आपके पास, ठीक है। कहता है कि कंटूर भाई साहब देखूं तो भाई साहब 1107, ठीक है ना, 1113 और 1119 पे देखा तो भैया एरिया यहां पर था 90, यहां पर था 88, यहां पर था 70। मैंने कहा ठीक है भाई, ठीक है ना। तो भाई उसके बाद कहते हैं प्रिज्मोइडल रूल के हिसाब से बताओ वॉल्यूम ऑफ वाटर इस पॉन्ड में कितना होगा। प्रिज्मोइडल रूल यानी कि सिम्पसन्स वन थर्ड रूल की बात कर रहा है, that is D by three, ठीक है ना। पहला एरिया और आखिरी एरिया, इसमें तीन ही तो एरिया है, ए वन, ए टू और ए थ्री, तीन ही एरिया, एक दो तीन। तो पहला और आखिरी एरिया प्लस हो जाएगा, फोर टाइम्स ई वन वाला एरिया और टू टाइम्स ऑड वाला एरिया, ठीक है ना। तो भाई मैंने कहा देखो इंटरवल इसमें कितना है, ठीक है ना, इंटरवल चेक करना पड़ेगा भाई, एक हजार सात से ग्यारह सौ सात से ग्यारह सौ तेरह है, यानी कि छह का अंतर आ गया, तेरह से उन्नीस है, छह का अंतर आ गया, ऑफसेट इंटरवल छह का है भाई साहब, ठीक है ना। पहला एरिया जो है नब्बे है, आखिरी एरिया जो है सत्तर है, four times E one, A two, A two E one है, इसमें अट्ठासी है, और ऑड वाला कोई बचा ही नहीं भाई, क्योंकि वन और थ्री ऑड थे वो पहले इस्तेमाल हो चुके हैं, तो थ्री टू जा, ठीक है ना, सत्तर एक सौ साठ प्लस आपका फोर एट जा थर्टी टू, थ्री फोर एट जा थर्टी टू, थर्टी फाइव, ठीक है ना, और ये बन जाएगा, इसका आंसर ही मुझे याद है वैसे तो, eight zero one zero two four metre cube, लगभग one zero two four metre cube इसके अंदर क्या होगा, पानी होगा। बहुत अच्छे आरवे कुमार बेला, बहुत अच्छे, ठीक है। मेहनत करनी है भाई साहब हम लोगों को, रेलवे से भी एक आध सवाल आ जाते हैं तो इसको उससे भी बता रहे हैं, कह रहे हैं कि भाई साहब मुझे बताइए कि फिगर में जो यहाँ पर ये रेल लगाई गई है ये कौन सी है, ये एक फ्लैट फुटेड रेल है, ये एक बुल हेडेड रेल है, ये डबल हेड हेडेड रेल है, या फिर नैरो फुटेड रेल है। यस एवरीवन, ये कैसी है, फ्लैट फुटेड रेल है, इसका फुट फ्लैट है, ठीक है ना। तो आज की डेट में मैं सबसे ज्यादा इसी का इस्तेमाल करता हूं, इसको एक और नाम से जाना जाता है, और वो नाम क्या है फ्लैट फुटेड रेल का। फ्लैट फुटेड रेल को जो एक और नाम से हम जानते हैं that is विग्नोस रेल, ठीक है ना। हम इसको एक और नाम से जानते हैं, विग्नोस रेल के नाम से जानते हैं। इंडिया में आज की डेट में सबसे ज्यादा इस्तेमाल की जाने वाली रेल कौन सी है, यही रेल है, यही रेल है, ठीक है ना। अगला आपसे पूछा जा सकता है the kinetic indeterminacy of the structure shown in the figure is equal to, आपको बताना है कि काइनेमेटिक इनडिटर्मिनेसी स्ट्रक्चर की क्या होगी। तो काइनेमेटिक इनडिटर्मिनेसी क्या होती है, ठीक है ना, it is three J minus R minus M. आपको बस क्या करना है, नंबर ऑफ जॉइंट गिनने, गिने भाई एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, भाई मैंने बारह लिख दिया। रिएक्शन कितने डेवलप हो रहे हैं, फिक्स सपोर्ट है तो तीन, हिंज सपोर्ट है तो दो, ठीक है ना, और यहां पर रोलर सपोर्ट है तो भाई साहब ये हिंज है दो तीन, हाँ, और ये एक पुली सपोर्ट है, रोलर वन हो जाएगा, तो तीन पांच छह, ठीक है ना, छह हो गए भाई। मेंबर कितने, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, पंद्रह मेंबर है भाई, ठीक है ना। तो थ्री टू जा सिक्स, थ्री वन जा थ्री, माइनस छह माइनस पंद्रह, बताएंगे अप्रोक्सीमेटली कितना आ रहा है? यस यस, बताएंगे अप्रोक्सीमेटली कितना आ रहा है? हाँ जी, पंद्रह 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 पंद्रह, ठीक है भाई, पंद्रह आ रहा है। फिक्स सपोर्ट में तीन, हिंज सपोर्ट में दो, रोलर सपोर्ट नहीं नहीं ये रोलर नहीं है, रोलर नहीं है, रोलर नहीं है, पुली सपोर्ट है यार, ये दो होंगे, दो होंगे, ठीक है ना। तो ये सात हो जाएगा टोटल, सात हो जाएगा, ये बनेगा चौदह, एक बढ़ गया ना, चौदह, चौदह होगा भाई, चौदह, ठीक है ना, चौदह, चौदह बिल्कुल परफेक्ट, ठीक है ना। Fourteen will be the right answer, fourteen will be the right answer, ठीक है ना। यहां पर ये सिंपल रोलर सपोर्ट नहीं है, ये गाइडेड रोलर सपोर्ट है, गाइडेड रोलर सपोर्ट है भाई, गाइडेड रोलर सपोर्ट है। गाइडेड रोलर सपोर्ट में रिएक्शन कितने होते हैं, दो होते हैं, ठीक है ना। अगर ये सिर्फ रोलर सपोर्ट होता तो ऐसा साइन होता, गाइडेड रोलर है भाई, ठीक है ना। रोलर सपोर्ट में एक, गाइडेड रोलर सपोर्ट में दो, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। Which of the following method are of grading of aggregate are the samples of fine and coarse aggregate passed through nine standard sieves? बहुत बढ़िया सवाल। By trial, by minimum void method, by fineness modulus method, fineness modulus method होगा, थोड़ी मिसप्रिंटिंग हो गई है, बाय आर्बिट्रेरी स्टैंडर्ड। देखिए मैं क्या कर रहा हूं, ग्रेडिंग कर रहा हूं एग्रीगेट की, फाइन एग्रीगेट की भी, कोर्स एग्रीगेट की भी, और उनको नाइन स्टैंडर्ड सीव से निकाल रहा हूं, ठीक है ना। अब देखिए ये ये भी सवाल पूछा जा सकता है कि फाइन एग्रीगेट को कितनी सीव से निकाला जाता है और कोर्स एग्रीगेट को कितनी से निकाला जाता है, तो ये भी सवाल बन सकता है। सबसे पहली बात तो कोर्स एग्रीगेट को नौ सीव्स के थ्रू पास कराया जाता है, और यहीं पर फाइन एग्रीगेट के लिए हमारे पास सिर्फ सात सीव होती हैं, ठीक है ना। हालांकि उसने नौ सीव के रिस्पेक्ट में पूछा है, तो यहां पर हम लोग इसका ये कौन सा मेथड होता है, फाइननेस मॉडुलस मेथड होता है, ठीक है ना। मैं फाइननेस मॉडुलस निकालता हूं इन सीव्स के माध्यम से, ठीक है ना, और फाइननेस मॉडुलस के बेसिस पर क्या देखता हूं, average size of the particle देखता हूं उस पर्टिकुलर सॉइल के अंदर, ठीक है ना, या उस पर्टिकुलर मिक्सचर के अंदर जो एग्रीगेट के मेरे पास यहां पर हैं, ठीक है भाई।
As per IS 875 part 2, imposed loads on balconies and dwelling houses shall be dash. Consider type of occupancy as residential building. भाई देखो रेसिडेंशियल बिल्डिंग है, उसमें भी ड्वेलिंग हाउस है और उसमें भी क्या है, इंपोज लोड है ऑन बालकनीज, ठीक है ना। तो देखिए इसमें क्या होता है, मल्टीपल केसेस हो जाते हैं और याद रखना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। इसमें कोई आंसर डेढ़ देगा क्योंकि उसने ज्यादातर में डेढ़ ही देखा है, वो एक्सेस प्रोवाइडेड और not provided वाला। देखिए ध्यान दीजिएगा, ठीक है ना, यहां पर वो ये बिल्कुल नहीं पूछ रहा है, वो I S 875 के हिसाब से इंपोज लोड, आपने लाइव लोड लगा रखा है ड्वेलिंग हाउसेज, यानी कि जो रेसिडेंशियल हाउसेज होते हैं आपके अपने हमारे, ठीक है ना, उसमें बालकनी पे कह रहा है कि यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड तीन किलोन्यूटन पर मीटर स्क्वायर, तीन किलोन्यूटन पर मीटर स्क्वायर। पेपर में पूछा गया सवाल है। किसी भी रूम के अंदर, किसी भी किचन के अंदर दो kilonewton per metre square, toilet bathroom के लिए दो किलोन्यूटन पर मीटर स्क्वायर, पैसेजेस के लिए, स्टेयर केसेस के लिए, कॉरिडोर्स के लिए कितना रहेगा, तीन किलोन्यूटन पर मीटर स्क्वायर, ठीक है। जो मैंने मार्क किए हैं वो खास याद रखेंगे, सारे नहीं भी याद होते कोई बात नहीं, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। Which of the following is the correct unit of measurement for quarrying of stones और boulders? आपको क्या करना है, बड़े-बड़े चट्टानों में से पत्थर तोड़कर लाने हैं, ठीक है ना। तो आप क्या मेजरमेंट का स्केल यहां पर इस्तेमाल करते हैं, unit of measurement, cubic metre, number, square metre, running metre. तो देखिए क्वेरिंग ऑफ स्टोन्स के लिए जो यूनिट ऑफ मेजरमेंट है that is cubic metres, ठीक है ना, क्यूबिक मीटर में मेजर किया जाता है। डीपीसी वर्क लिखकर बताएंगे आप सब लोग कमेंट सेक्शन में, metre square, painting work metre square, wire netting metre square, partition wall metre square, half thick brick wall metre square, paint का सप्लाई लीटर्स में, ब्रिक का सप्लाई नंबर्स में, सीमेंट का सप्लाई नंबर ऑफ बैग्स में। कितने सवाल हो गए बताएंगे भाई, कितने सवाल हो गए हमारे? यस एवरीवन, कितने सवाल कर लिए हमने? <clears throat> कॉर्नीज बहुत अच्छे, running metre, very nice very nice. कितने सवाल कर लिए हमने? पचास, इक्यावन, कोई 48 कह रहा है, कोई 49 कह रहा है, कोई 52 कह रहा है, कोई 50 कह रहा है, कोई 51, ज्यादातर 51 और 52 कह रहे हैं, ठीक है, 51 52 के आसपास कर लिया हमने, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले 50 के लिए। तो आप हाफ सेंचुरी के लिए अपने क्लैपिंग कर सकते हैं और आप ये बता सकते हैं कि अभी 50 में से आप कितने सही कर पाए हैं, 50 में से बताएंगे कितने कर पाए हैं, फिर हम इसके आगे बढ़ते हैं। यस, देखिए हर किसी में इतनी हिम्मत नहीं होती है कि वो पूरे सेशन में बैठकर ये देख पाए कि भाई मैं कितने सही कर पा रहा हूँ कितने गलत। अक्सर मैंने बहुत सारे ऐसे लोग देखे हैं जो चार पांच सवाल एक साथ गलत हो जाते हैं, इतना डिमोटिवेट हो जाते हैं, इतना डिमोटिवेट सब छोड़ देते हैं। अगर छोड़ देना सोल्यूशन होता दोस्त तो फिर एग्जाम तो जिन्होंने नहीं पढ़ा है उनका सबसे पहले निकलता है ना, जिन्होंने मेहनत नहीं की है सबसे पहले निकलता। एक मेरे टीचर थे, बहुत अच्छी बातें कहते थे, अब <laughs> मैं आपको बता रहा हूँ बस। कहते थे कि जैसे कहते जिस जो जैसे मान लीजिए कोई पढ़ नहीं रहा है, ध्यान नहीं दे रहा है, तो उसे कहते इधर आ, इधर आ, इधर आ, कह रहा तेरा दिमाग तो बड़ा महंगा बिकेगा, ठीक है ना। तो कैसे क्यों, अब कभी तो इस्तेमाल ही नहीं किया, <laughs> ठीक है ना, तो तेरा तो कोरा दिमाग है रे, बिल्कुल ऐसे बिल्कुल आराम से बिकेगा, सबसे महंगा बिकेगा भाई तेरा दिमाग। चलिए ठीक है, तो हर किसी का देखिए अपना अपना स्कोर आप देख पा रहे होंगे, और अब इससे आप बेसिकली एनालाइज कर पाएंगे कि अगले 50 में मुझे और कितनी मेहनत करनी है ताकि मैं अपने स्कोर को इंक्रीज कर पाऊं। ठीक है, चलिए ओके, अगले पर आ जाते हैं। What is the anchorage length of diameter D diameter? F E 415 बार का इस्तेमाल किया, M thirty grade of concrete है, कंप्रेशन में है, सिग्मा एस की वैल्यू दी है। मैं जानता हूं कि एंकरेज लेंथ यानी कि डेवलपमेंट लेंथ पूछ रहा है, आ, तो वो हो जाएगा sigma S T into five by four times of tau B D permissible. ठीक है ना। अब मेरे को पता है सिग्मा एस टी की जो वैल्यू दी है उन्होंने zero point seven times of F Y दी है। एफ आई कितनी है, 415 है। फाइव मुझे दिया नहीं है तो फाइव को मैं डी ही लिख सकता हूं। Four times of tau B D permissible. अब भैया मेरे को ये पता होना चाहिए कि M thirty grade of concrete के लिए, ठीक है ना, ये वैल्यू कितनी होती है। M thirty grade of concrete के लिए वैल्यू कितनी होती है, यहां पर दी है नहीं दी है, ठीक है, तो आपको याद होनी चाहिए 1.5 न्यूटन पर एमएम स्क्वायर होती है। हालांकि अगर मैं बात करता हूं तो यहां पर एक चेंज और भी होगा, क्योंकि इसने जो इस्तेमाल किया अंडर कंप्रेशन किया है और 415 ग्रेड का बार इस्तेमाल किया, तो ये वैल्यू तो माइल्ड स्टील बार के लिए होती है अंडर टेंशन, तो कंप्रेशन भी आ गया है और हाई ग्रेड का बार भी आ गया, यानी कि 1.6 से भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और 1.25 से भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। This value will come out to be 25.94 times of the diameter. Check करिए भाई, चेक करेंगे भाई सभी लोग, बहुत अच्छे, ठीक है ना। देखिए मैं एक बच्चा बुक के बुक के ऊपर काफी ज्यादा चर्चा इसकी काफी देर से चल रही है। देखो भैया जो नॉन टेक वाली बुक है ना अपनी, ये हिंदी में भी है, ये इंग्लिश में भी है, ये हिंदी में भी है, ये इंग्लिश में भी है, ठीक है ना। लेकिन जो टेक वाली बुक है अपनी, जो Civil Engineering की, वो सिर्फ और सिर्फ अभी इंग्लिश में है, हिंदी में जल्द आएगी, ठीक है। हाँ, और जैसा कि मैंने बताया भी कि हम काफी लंबे समय से कोशिश कर रहा था कि मैं अपनी बुक एक बच्चों को दे पाऊं जो कि अच्छी बुक हो, बढ़िया पढ़ सकें। आ, मेरी एक्सपेक्टेशन के हिसाब से वो सेवन टाइम्स ज़्यादा ऑर्डर हो गई है, तो मैं उसको पहुंचाने में ही बहुत मतलब मतलब जैसे कि एक बच्चा ऑर्डर करता है तो तीन चार दिन पाँच दिन में उसको पहुंच जानी चाहिए, लेकिन अभी हम पंद्रह बीस दिन में डिलीवर कर पा रहे हैं, क्योंकि वो मतलब सबको बहुत काफ़ी पसंद आई है और जल्द से जल्द आप तक पहुंच जाएगी, बस इतना ही कह सकता हूँ, ठीक है ना। तो जिसने जिस दिन भी ऑर्डर करी है उससे करीब पंद्रह से बीस दिन के टाइम स्पैन में आपके पास वो बुक आ पाएगी, क्योंकि वो हम प्रिंट कराते जा रहे हैं, आपको भेजते जा रहे हैं, प्रिंट कराते जा रहे हैं, भेजते जा रहे हैं, ठीक है ना। वो सिचुएशन चल रही है थोड़ी सी, ठीक है, हाँ ठीक हो गया। ये बुक आपको लेनी है तो मैं इसके स्टेप्स जो है अपने टेलीग्राम ग्रुप में डाल दूंगा, आप उस स्टेप्स को फॉलो करना और बुक ले लेना टेक्स्ट बुक की एप्लीकेशन से, ठीक है। चलिए ओके, हाँ ये 1.5 एम थर्टी के लिए। Which of the following gradient will have the maximum value, पिछली क्लास में कराया, जिसका गलत हो गया ना, गड़बड़ कर दो। Minimum gradient of plain and rolling terrain, limiting gradient for plain and rolling terrain, exceptional gradient for plain and rolling terrain, minimum gradient for steep terrain. देखिए ध्यान देने की बात यह है कि मैक्सिमम वैल्यू पूछ रहा है तो मैक्सिमम ग्रेडियंट आप कितना परसेंट दे सकते हैं आप मुझे बताएंगे। देखिए मैक्सिमम, देखिए सबसे कम मिनिमम है, उसके बाद डिजाइन रूलिंग ग्रेडियंट देते हैं, देन लिमिटिंग ग्रेडियंट, देन सबसे बड़ा जो है एक्सेप्शनल ग्रेडियंट, ठीक है ना। तो एक्सेप्शनल ग्रेडियंट, मैक्सिमम ग्रेडियंट किसी भी कंडीशन में जो आप दे सकते हैं दैट इज एट परसेंट, ठीक है ना। मैक्सिमम कितना दे सकते हैं आठ परसेंट, और किसी भी कंडीशन में मिनिमम ग्रेडियंट कितना दे सकते हैं थ्री पॉइंट थ्री परसेंट, ठीक है ना, थ्री पॉइंट थ्री परसेंट, ठीक है भाई, बहुत अच्छे। ये दोनों ही आपसे एग्जाम में बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं, ठीक है। अगला देख लेते हैं, generally which of the following statement और factors is true about the reduction of shrinkage effect in concrete. तो सही स्टेटमेंट बताना है, ठीक है ना, reduction of shrinkage effect in concrete. High cement content will reduce the shrinkage. नहीं यार, सीमेंट तो पानी के साथ रिएक्ट करेगा, सीमेंट कंटेंट जितना ज्यादा होगा श्रिंकेज उतना ज्यादा होगा, ये कह रहा है कम कर देगा ना। Low water cement ratio will reduce the shrinkage. Water cement ratio अगर कम होगा, ठीक है ना, तो भाई पानी कम होगा या वाटर सीमेंट रेशियो कम होगा तो उससे श्रिंकेज भी कम होगा, सही है। Longer curing period leads to lower shrinkage. भाई अगर क्योरिंग पीरियड ज्यादा होगा तो पानी का लॉस जो जितना भी हो रहा है वो कंपनसेट हो जाएगा, जिसकी वजह से श्रिंकेज कम होगा, तो ये भी सही है। यानी कि second and third, second and third, second and third, D will be the right answer. D आपका एक परफेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चलिए, what is the critical load of the below given column. ठीक है भाई, बिलो गिवन कॉलम है, यहां पर, यहां पर आपको एक सपोर्ट है, यहां पर एक सपोर्ट है, बीच में उसे रिस्ट्रेन कर दिया गया है। मैं जानता हूं कि क्रिपलिंग लोड जो है pi square E I by, ठीक है ना, एल इफेक्टिव का स्क्वायर होता है, ठीक है ना। अभी मेरे को ये बात अच्छे से पता है कि जो इफेक्टिव लेंथ है ये दो पार्ट में डिवाइड हो गई है, टू बाई थ्री एल और वन बाई थ्री एल, ठीक है ना। लेकिन मेरे को इसमें से कौन सी कंसिडर करनी होगी, बड़ी लेंथ। क्यों बड़ी लेंथ कंसिडर करनी होगी? क्योंकि बकलिंग होने के चांसेस इसके अलोंग ज्यादा होंगे, एफिशिएंसी कम हो जाएगी। तो pi square E I by two L by three का होल स्क्वायर।
कौन सा ऑप्शन है ये, ठीक है ना, that makes C as an answer. उस केस में सी एक परफेक्ट आंसर बनेगा, ठीक है ना, सी एक परफेक्ट आंसर बनने वाला है, ठीक है ना, सी एक परफेक्ट आंसर बनने वाला है, ठीक है। The following statement S1, S2, S3 pertain to, ये क्वेश्चन मैंने अभी थोड़े दिन पहले भी कराया था आपको एक सेशन में, ठीक है ना, उस टाइम मैंने काफी समय लेके इसको एक्सप्लेन भी किया था। चलिए, S1, S2, S3 pertain to compaction on soil, it is a time dependent phenomena. हाँ नहीं, कॉम्पैक्शन टाइम डिपेंडेंट नहीं होता। It is always, soil is always unsaturated. देखिए compaction on soil, compaction on soil के रिस्पेक्ट में बात की जाए तो देखिए सॉइल हमेशा ही अनसैचुरेटेड होगा, क्योंकि कॉम्पैक्शन एक अनसैचुरेटेड सॉइल में ही हो सकता है, सैचुरेटेड सॉइल में तो एयर होगी ही नहीं ना। Densification of soil is due to expulsion of pore water in the voids, नहीं, ठीक है ना, तो ये सही है, यानी कि S1 और S3 दो गलत स्टेटमेंट है, गलत स्टेटमेंट बताने थे। S1 S3, S1 S3, S1 S3, यानी कि both of these and C will be the right answer. C आपका एक परफेक्ट आंसर होगा। कॉम्पैक्शन के रिस्पेक्ट में आपको गलत बना था, बताना था, सही नहीं बताना था। कई सारे बच्चों ने ओनली टू कर दिया, ठीक है ना, ओनली एस टू कर दिया, डी कर दिया ना, ठीक है ना। कॉम्पैक्शन और कंसोलिडेशन के बीच का मैंने पूरा डिफरेंस का टेबल भी आप लोगों के लिए बना कर रखा है, ताकि आप जब पीडीएफ से रीड करें तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा अच्छे से और रेडी हो जाएं, ठीक है। चलिए फिलहाल पीडीएफ में मिल जाएगा आपको। Abstract estimate, cubic rate estimate, revise estimate, item rate estimate. Abstract estimate जो होता है प्रिलिमिनरी एस्टिमेट होता है, ठीक है। uh, फिलहाल के लिए मेरे पास जो क्यूबिक रेट एस्टिमेट है उसको लेंथ विड्थ और हाइट जहां दिख जाए, लेंथ विड्थ और हाइट, क्यू के साथ फोर होना चाहिए, क्यू के साथ फोर फोर, ये घट गया, ये घट गया, पी के साथ थ्री अपने आप बन गया, तो थ्री काट दो, फोर काट दो, ठीक है ना। अब बंदा आर के साथ टू या फिर वन, ठीक है ना। तो आर क्या है अपना रिवाइज एस्टिमेट है, जब कॉस्ट बढ़ जाए, ठीक है ना। तो भैया when there is material deviation from the original propose estimate, one हो जाएगा, आर के साथ वन, ये है तो बचा हुआ ये हो जाएगा, बी आंसर हो जाएगा, B will be the perfect answer, ठीक है ना। बी आपका क्या बन जाएगा, एक परफेक्ट आंसर बन जाएगा, ठीक है भाई, बहुत अच्छे। Rebound hammer test is useful for approximate estimation of strength, abrasion resistance classification, carbonation depth estimation, uniformity of concrete quality. देखिए रिबाउंड हैमर टेस्ट क्या था, एक नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट था जिससे कि आप क्वालिटी ऑफ कंक्रीट का अंदाजा लगा पा रहे थे, ठीक है ना, और उससे आप उससे अंदाजा लगाकर एक अप्रोक्सीमेट स्ट्रेंथ बता सकते हैं। जितनी अच्छी क्वालिटी होगी उतनी अच्छी स्ट्रेंथ होगी, उतनी अच्छी एब्रेशन रेजिस्टेंस होगी। लेकिन कार्बोनेशन डेप्थ टाइप का एस्टिमेशन समथिंग कुछ नहीं कर पा सक, कर सकते आप इससे। तो ए बी और डी होना चाहिए, ए बी और डी यानी कि सी, ठीक है भाई, और ट्राई करते हैं। चार स्टेटमेंट दिए हैं और बताना है कौन सा सही स्टेटमेंट है। ठीक है भाई, okay. Permeability of coarse grain soil is inversely proportional. अच्छा एक मिनट, परमेबिलिटी जो होती है वन अपॉन के के कैलाश खेर नहीं, कॉजनी Karman, gamma W by mu E cube upon one plus E into one upon specific surface area. ठीक है ना, तो कह रहा है is inversely proportional to the square of the specific surface area at a given porosity. सही है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है स्क्वायर का। Consolidation of a function of a total stress नहीं, consolidation is a function of effective stress. For a fully saturated soil the pore pressure parameter is equal to zero. अगर फुली सैचुरेटेड है पोर प्रेशर जीरो कैसे हो सकता है भाई? गामा डब्ल्यू इंटू एच है, कुछ डेप्थ ऑफ पानी तो होगा ना जब पूरी तरह से सैचुरेटेड है, तो जीरो नहीं हो सकता। Terzaghi theory of consolidation considers only primary consolidation. हाँ, सिर्फ प्राइमरी कंसोलिडेशन के लिए वैलिड होती है ना कॉम्पैक्शन के लिए वैलिड होती है ना सेकेंडरी कंसोलिडेशन के लिए। तो पहला स्टेटमेंट सही है, चौथा स्टेटमेंट सही है, यानी कि बी आंसर हो जाएगा। बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया अफरोज आलम पीके, ठीक है, बहुत अच्छे। और देख लेते हैं भाई, consider the following statement with respect to the method of valuation and identify the correct option. दो स्टेटमेंट दिए हैं, ठीक है ना, इसके ऊपर काफी SSC je में शायद यही सवाल आया था same. Rental method of valuation is a suitable method of valuation if the rent is known. हाँ, रेंटल मेथड तब ज्यादा अच्छा है जब आपको रेंट पहले से नोन हो, ठीक है, ठीक है ना। Valuation based on profit is a type of developmental method of valuation. नहीं, वैल्यूएशन बेस्ड ऑन प्रॉफिट जो है जैसे कि सिनेमा घर वगैरह में होती है, और डेवलपमेंट मेथड ऑफ वैल्यूएशन जो होती है जैसे कि कहीं एयरपोर्ट बनने वाला है तो वहां पर जमीन के रेट बढ़ने लग जाते हैं, तो ये दोनों अलग अलग हैं, ठीक है ना, दोनों अलग हैं, गलत है। आ, तो एक स्टेटमेंट सही है, ए सही है, बी गलत है, ए सही है, बी गलत है, यानी कि B will be the right answer. ठीक है, नीतू चौहान जी, ठीक है भाई, नीतू चौहान जी, बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन से सवाल बन सकता है। Form work, scaffolding, shoring, underpinning, और कई इनको अलग अलग फॉर्म में तो पूछा जा चुका है SSC je के अंदर, हो सकता है कंबाइंड फॉर्म में पूछ ले, ठीक है, देख लेते हैं। देखिए फोम वर्क की बात की जाए तो फोम वर्क क्या हो जाएगा जी, फोम वर्क हो जाएगा जी, आपने एक तरह का केसिंग टाइप की बनाई है, holding the concrete, all temporary work for holding concrete. One के साथ सी, वन के साथ सी इसमें है, इसमें है। स्कैफोल्डिंग क्या होता है, टेम्पररी आप क्या दे देते हैं, टेम्पररी वर्क करने के लिए, for temporary structure you support the concrete form work and workman, ये है वर्कमैन, टू के साथ डी, ठीक है ना, टू के साथ डी, और कोई तक तो पहुंच ही नहीं रहे, तो सी आंसर होना चाहिए, ठीक है ना, सी आंसर होना चाहिए। और भी देख लें, शोरिंग जो होता है हम एक तरह की सपोर्ट देना, अंडरपिनिंग होता है फाउंडेशन, एग्जिस्टिंग फाउंडेशन को रिपेयर या स्ट्रेंथन करने के लिए, तो फोर के साथ बी होना चाहिए इस ऑप्शन में ही। आ, है, थ्री के साथ ए हो जाएगा, ठीक है, परफेक्ट है, सी आंसर हो जाएगा। हालांकि ये देखिए ये स्कैफोल्डिंग है, ये देखी भी हो गया आपने, ठीक है ना। ये आपकी शोरिंग है, बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन में आपको पढ़ाई भी थी। ये अंडरपिनिंग है, ठीक है, बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन में ये सारी चीजें पढ़ा चुका हूं मैं आपको, ठीक है। <clears throat> Which of the following lime is perfectly white, contains 95% of calcium oxide, and when water is added, it slakes vigorously and its volume increases 2 to 2.5 times. ऐसा तो किसमें होता है? रिच लाइम में होता है। ऐसा तो किसमें होता है? व्हाइट लाइम में होता है। ऐसा तो किसमें होता है? हाईली कॉस्टिक लाइम में होता है। ऐसा तो किसमें होता है? प्योर लाइम में होता है। ऐसा तो किसमें होता है? फैट लाइम में होता है, क्योंकि ये सब एक ही है, ठीक है ना, ये सब एक ही है, ठीक है ना। इसकी प्योरिटी पंचानवे परसेंट से ज्यादा होती है, इंप्योरिटीज पांच परसेंट से कम होती हैं, प्योर व्हाइट कलर होता है, पानी के साथ बहुत तेजी से रिएक्ट करता है, कलर वॉशिंग और व्हाइट वॉशिंग में इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है ना। आप पानी के साथ रिएक्ट करने पर स्लेकिंग कर लेता है, इसी के लिए स्लेक होकर ये क्या कर, कहलाता है? हाइड्रेटेड लाइम, स्लेक्ड लाइम, ठीक है ना। और साथ के साथ अपने वॉल्यूम को ड्रास्टिकली बढ़ा लेता है, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। Choose the correct order of the following steps to outline the process of estimating analysis of rates. Very nice. पांच दिए हैं। Estimating the analysis of rates करना है तो सबसे देखिए लास्ट में आप वेट ऑफ स्टील रॉड करेंगे भाई साहब काम, ठीक है ना। तो सबसे आखिरी वाला तो ये हो गया। सबसे पहले आप जो भी नोन वैल्यूज ऑफ मटेरियल है उसको लिखेंगे, उसके बाद आप ड्राई वॉल्यूम ऑफ कंक्रीट निकालेंगे, फिर उसके बाद कंक्रीट के रिस्पेक्ट में भैया उसमें क्या सैंड क्या सीमेंट सब वॉल्यूम ऑफ ऑल मटेरियल्स निकालेंगे। फिर आ, आ, इसके बाद फिर आप करेंगे नंबर ऑफ बैग कन्वर्ट कर जो सीमेंट निकला उसको नंबर ऑफ बैग्स में बताएंगे, और फिर लास्ट में स्टील रॉड का आप वेट कितना कैलकुलेट करेंगे। Three one two five four, three one two five four, ठीक है ना। सी आंसर बनेगा, सी बन जाएगा, C will be the perfect answer, ठीक है ना। क्योंकि सबसे आखिरी में आप स्टील वर्क करेंगे, उससे पहले आप पहले नोन वैल्यूज लिखेंगे, फिर कंक्रीट की कैलकुलेशन करेंगे, फिर उसमें सारे मटेरियल्स की कैलकुलेशन करेंगे, फिर नंबर ऑफ बैग्स में कन्वर्ट करेंगे। यही स्टेप बाय स्टेप जाना पड़ेगा। Use of final pozzolana inhibits a और प्रिवेंट्स, ओके अच्छा कह रहे हैं कि पोजोलाना का इस्तेमाल करने से क्या प्रिवेंट होता है, क्या प्रिवेंट होता है। देखिए पोजोलानिक मटेरियल जो होते हैं जैसे कि फ्लाई ऐश, ये सिलिशियस बेस्ड मटेरियल्स होते हैं, तो इससे ब्लीडिंग प्रिवेंट होती है। हीट ऑफ हाइड्रेशन रिड्यूस होती है, बढ़ती नहीं है, तो ये तो इंक्रीज कर रहा है। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड की लीचिंग नहीं होती है, क्योंकि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जो है इसके अंदर जो सिलिकॉन डाइऑक्साइड होता है फ्लाई ऐश के अंदर, उसके साथ रिएक्ट करके पोजोलानिक ऑप्शन एक्शन करके कैल्शियम सिलिका हाइड्रेट जेल बना लेता है, ठीक है ना। तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड लीचिंग हो जाती है, ठीक है ना, क्योंकि इसके साथ रिएक्ट कर रहा है।
और डीपैसिवेशन ऑफ स्टील तो नहीं होता है, तो prevents bleeding and calcium hydroxide leaching भी को भी प्रिवेंट कर रहा है क्योंकि इसके साथ रिएक्ट कर ले रहा है तो लीचिंग हो ही नहीं पाएगी। आ, तो ए और सी, ए और सी, ए और सी है ऑप्शन में है, चौथा आंसर परफेक्ट होगा, ठीक है ना। हाँ चौथा आंसर परफेक्ट होगा, बहुत अच्छे, ठीक है। कई सारे गलत सलत आंसर कर दिया आप लोगों ने इस बीच, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। In case of reinforced cement concrete the lap splicing is generally used for bars not exceeding. अब इसमें बड़ा कंफ्यूजन चल रहा है भैया, ठीक है ना। मैंने टेलीग्राम ग्रुप पे क्वेश्चन डाला था, बिल्कुल आफत जोत दी, ठीक है। मैंने कहा चलो यार ये क्वेश्चन फिर जरूरी है, एग्जाम में आ गया तो गड़बड़ हो जाएगी वरना। 28 मिलीमीटर, 30 मिलीमीटर, 32 मिलीमीटर या फिर 36 मिलीमीटर। देखिए इसमें कंफ्यूजन जो है, कई सारे बच्चे सी, कई सारे बच्चे डी, आपस में बिल्कुल भिड़त हो जाती है इस क्वेश्चन को लेकर, ठीक है। देखिए मैं सिंपल बता देता हूं, इसमें मैंने मेंशन भी किया हुआ है कि अगर मैं पुराने इंडियन स्टैंडर्ड कोड के हिसाब से चलता हूं तो वो कहता है कि लैप स्प्लाइसिंग 36 एमएम से ज्यादा में नहीं होनी चाहिए, लेकिन नया इंडियन स्टैंडर्ड कोड, नए स्टैंडर्ड प्रोविजंस कहते हैं कि 32 से ज्यादा में नहीं होनी चाहिए, और अब एग्जाम के अंदर 32 चल रहा है एज एन आंसर, ठीक है ना। तो इसलिए अपग्रेड कर लेंगे, ठीक है ना, अपग्रेड कर लेंगे। कितने क्वेश्चन लगा दिए हमने? यस, कितने क्वेश्चन लगा दिए, कितने क्वेश्चन लगा दिए भाई? बत्तीस एमएम देंगे, बत्तीस, आप बत्तीस एमएम आंसर देंगे। हो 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 हो, 65, चलिए बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, ठीक है। Which of the following are not the main requirement for the success of well irrigation? ठीक है भाई, well distributed demand for irrigation throughout the year, not main requirement, जो मेन रिक्वायरमेंट नहीं है, not well distributed demand होनी चाहिए थ्रू आउट the year, ये तो भैया मतलब जरूरी है यार। Suitable configuration of command area with the highest ground around centre of the command area, भाई जो भी कमांड एरिया है तो सूटेबल कॉन्फ़िगरेशन कमांड एरिया के हाईएस्ट ग्राउंड पर होनी चाहिए, सही है। अवेलेबिलिटी ऑफ एनर्जी होनी चाहिए, इलेक्ट्रिक पावर पंप सब होना चाहिए। Absence of suitable aquifer which can yield good quality water, absence नहीं होनी चाहिए, प्रेजेंस होनी चाहिए ना, कह रहा है एब्सेंस होनी चाहिए सूटेबल एक्यूफर की, भाई प्रेजेंस होगी तभी तो अच्छी क्वालिटी का पानी मिलेगा ना, ये रिक्वायरमेंट नहीं है भाई, डी आंसर हो जाएगा।
ठीक है, चलिए। The duty of crop is 432 hectare per cumec when the base period of the crop is 100 days. The, the delta for the crop will be, देखिए मैं जानता हूं delta is nothing but 8.64 base period by duty. 8.64 base period कितना है, 100 है, ड्यूटी कितनी है, 432 है। आपको आंसर किसमें देना है, सेंटीमीटर में देना है, तो पॉइंट हटा दो और ये 2 हो जाएगा 200 सेंटीमीटर। क्या हो जाएगा, 200 सेंटीमीटर, ठीक है ना, क्या हो जाएगा, 200 सेंटीमीटर हो जाएगा, ठीक है। तो आंसर क्या बना अपना, 200 सेंटीमीटर। तो डेल्टा हमारा क्रॉप का क्या निकल के आया, 2 मीटर कह सकते हैं, 200 सेंटीमीटर कह सकते हैं, एक ही बात है। The ratio of the quantity of water stored in the root zones of the crop to the quantity of water actually delivered in the uh, is called uh, efficiency of। अच्छा, ठीक है ना, तो आपने कहा कि रेशियो किसका, वाटर जितना स्टोर हुआ रूट जोन में और एक्चुअली जितना to the quantity of water actually delivered, ठीक है ना, तो ये हो जाएगा एप्लीकेशन एफिशिएंसी, क्योंकि जितना डिलीवर हुआ उसका कुछ पार्ट ही रूट में स्टोर हो पाया, ठीक है ना, तो ये उस, उस, उसका कुछ पार्ट ही अप्लाई हो पाया, application efficiency, water application efficiency, ठीक है ना, it is nothing but water application efficiency, ठीक है ना, कितना फील्ड में गया उसका कितना रूट जोन में स्टोर हो पाया, कितना आपने भेजा था उसमें से कितना फील्ड में पहुंचा, वाटर कन्वेंस एफिशिएंसी, ठीक है ना, कितना रूट जोन में पहुंचा और कितना चाहिए था, वाटर स्टोरेज एफिशिएंसी, <coughs> ठीक है। तो आपसे ये सारी एफिशिएंसी पूछी जाती है एग्जाम में, ठीक है, फिर भी और ट्राई करेंगे भाई। कहता है कि what is the maximum scour depth for a severe bend. एक सीवियर बेंड है तो उसके लिए मैक्सिमम स्काउर डेप्थ कितनी हो सकती है, 2 times of R, 1.7 times of R, 5 R, 8.5 times of R. Yes जय साहब बताएंगे। सभी बच्चों की तरफ से एक एक लाइक होना चाहिए सेशन में। देखिए सिंपल सा क्वेश्चन है, अगर मैं बात करता हूं तो ये डिपेंड करता है, but the precise value is 1.75 times of R, ठीक है ना, हालांकि ऑप्शन में 1.70 दिया है, 1.75 टाइम्स ऑफ आर, ठीक है ना। तो भाई सीवियर बेंड के लिए it should be 1.75 times of R, Lacey's के हिसाब से 1.7 time 75 times of R, ठीक है। क्या कह रहे हो, नहीं बताऊंगा? अरे which of the following is not a hard surface lining? Asphaltic concrete lining, soil cement lining, brick lining, boulder lining. देखिए इसमें से एस्फाल्टिक कंक्रीट लाइनिंग एक आप कह सकते हैं हार्ड सरफेस लाइनिंग होती है, बोल्डर भी है, ब्रिक भी है, सॉइल सीमेंट लाइनिंग एक आप कह सकते हैं सॉफ्ट लाइनिंग होती है, हार्ड सरफेस लाइनिंग नहीं होती है, ठीक है ना। हम जानते हैं कि compact earth lining, soil cement lining earthen type lining होती है, सीमेंट कंक्रीट, ब्रिक, प्लास्टिक और बोल्डर ये सब क्या है, हार्ड सरफेस लाइनिंग है, ठीक है ना। तो आप ये कह सकते हैं कि सीमेंट सॉइल लाइनिंग जो है एक सॉफ्ट या फिर अर्दन टाइप लाइनिंग होती है, ठीक है। चलिए, At what location the uplift will occur in a siphon aqueduct provided with a pakka bottom floor? देखिए पक्का बॉटम फ्लोर जो है, ठीक है ना, अगर आप ध्यान देते हैं, चलिए पहले आप ऑप्शन रीड कर लीजिए, मेरी स्पीड मेरे को ऐसा लगा तेज हो गई है। On the bottom floor, nowhere since the flow is free in the canal as well as in the drainage channel, on the roof slab, on both the roof slab as well as the bottom. <clears throat> Simple है दोस्तों, देखिए अगर आपसे पूछता है ना तो साइफन एक्वाडक्ट, ठीक है ना, साइफन एक्वाडक्ट के केस में देखिए जो ड्रेनेज बेड होता है जनरली डिप्रेस्ड होता है, ठीक है ना, और ये पक्का जो फ्लोर आप कह रहे हैं ये हमेशा बॉटम फ्लोर पर प्रोवाइड किया जाता है, तो bottom side of the floor पर, यानी कि आप ये भी कह सकते हैं कि यहां पर जो भी अपलिफ्ट प्रेशर जनरेट होगा वो कहां पर होगा, ऑन द बॉटम फ्लोर। जब प्रोवाइड ही वहीं किया है तो अपलिफ्ट प्रेशर भी वहीं प्रोवाइड जनरेट होना चाहिए भाई, ठीक है ना, ऑन द बॉटम फ्लोर, ठीक है भाई, बॉटम साइड में तो जनरेट होता है आपका अपलिफ्ट प्रेशर, टॉप पर कैसे हो जाएगा, रूफ स्लैब पर कैसे हो जाएगा। चलिए कहता है कि करेक्ट स्टेटमेंट बताओ, ठीक है। अब इरिगेशन का है, the meander increase the river length but a cut off reduces the river length. देखिए जब मेंडरिंग हो रही है इस तरह से रिवर की, तो ये रिवर की लेंथ को बढ़ाती है, लेकिन अगर मैं इसको यहां पर क्या कर दूं, स्ट्रेट कर दूं, कट कर दूं, तो इससे लेंथ इसकी घटती है। सही स्टेटमेंट है। चलो बस एक हेल्प कर दो बस आप, thank you. A cut off increases the river length, नहीं यार वो तो डिक्रीज कर रही है। Both meander and cut off increases, नहीं, बोथ डिक्रीज नहीं, पहला ही स्टेटमेंट सही है, ठीक है ना, कि भाई कट ऑफ जो है वो लेंथ को क्या कर देगा, कम कर देगा, लेकिन मेंडरिंग लेंथ को बढ़ा देती है। सही बात है। <coughs> What will happen to the evaporation of water from a lake if the pan evaporation is 60 mm and the pan coefficient is 0.70? देखिए अगर मैं यहां पर बात करता हूं water evaporation, lake, lake evaporation बताना है, it will be coefficient, pan coefficient multiply by evaporation in the pan, तो वो 0.70 दिया हुआ है पहले से भी, तो बहुत ही बढ़िया हो गया, लगभग लगभग 42 mm बैठ जाएगा, 70%। Thank you, thank you.
बयालीस mm। Which of the, uh, one of the following is not a direct stream flow measurement technique? Dilution method, area velocity method, slope area method, ultrasonic method. देखिए स्ट्रीम फ्लो मेजरमेंट का कौन सा टेक्निक नहीं है। देखिए दो तरह के मेथड हैं इसके अंदर, डायरेक्ट मेथड है, इनडायरेक्ट मेथड है, ठीक है ना। Area velocity method, ultrasonic method, electromagnetic method, dilution method, moving balance method, sorry moving boat method आपका जो है वो डायरेक्ट मेथड है। लेकिन इनडायरेक्ट मेथड में आ जाता है फ्लो मेजरमेंट, ठीक है ना, और दूसरा है स्लोप एरिया मेथड। अब वो कह रहा है कि इनमें से कौन सा डायरेक्ट नहीं है, अभी अभी बोला हमने slope area method indirect method है, slope area method indirect method है, स्लोप एरिया मेथड। बहुत अच्छे श्यामू कुशवाहा, बहुत अच्छे, ठीक है भाई। पूरी प्लेलिस्ट आपको मिलेगी पढ़ने के लिए। कितने क्वेश्चन कर लिए आप मुझे बताएंगे, ठीक है ना। जिसने भी कोई भी सेशन मिस करा है अभी तक, चाहे वो BMC, concrete, railway, highway, RCC, survey, environment, SOM, FM, irrigation, estimate, ठीक है ना, सबके ऊपर मैंने civil engineering revision capsules as well as, क्या कहते हैं 1600 प्लस क्वेश्चन की पूरी सीरीज बना रखी है। आप इसको करें, इससे रिवीजन करें, इससे अपने आप को इंप्रूव कराएं और एग्जाम में फोड़ दें। जिसने इस पूरी सीरीज को दिल से अटेंड किया है, मुझे लगता है इस बार वो flying colours in the sky, cloud nine पे जाने वाला है एग्जाम में, ठीक है। <clears throat> एक महीने में पूरा रिवीजन करा डाला और मेरे को तो खुद में समझ में नहीं आ रहा मैंने कैसे करा दिया, लेकिन उसके साथ साथ सोलह सत्रह सौ क्वेश्चन करा डाला है आपको, ठीक है, बढ़िया है, ठीक है ना। और जिसने मॉक टेस्ट भी अपना छूट गया उस इसका, तो मॉक टेस्ट की इसकी लिंक में पीडीएफ में दी गई होगी। दूसरा वाला अपना आज चल ही रहा है, कल तीसरा होगा, ठीक है, तो आप कर सकते हैं। बाकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप से मिलेगा ही। Which water characteristics measured in the lab using our Nessler's tube? Yes, Pankaj Dwivedi, बहुत अच्छे। इस क्वेश्चन के साथ हम 75 पे पहुंच गए हैं, 25 क्वेश्चन और लगाने अपने को बस, ठीक है ना, एंड पूरा फुल लेंथ मॉक लगा देंगे आप। देखिए हम टिंटोमीटर का इस्तेमाल करते हैं और नेसलर्स ट्यूब का इस्तेमाल करते हैं, क्या मेजर करने के लिए? कलर मेजर करने के लिए, ठीक है ना। नेसलर्स ट्यूब और टिंटोमीटर का इस्तेमाल कलर मेजर करने के लिए, टेस्ट मेजर करने के लिए ऑस्मोस्कोप, पीएच मेजर करने के लिए एक्वास्कोप। आप मुझे बताएंगे डिसॉल्व सॉलिड मेजर करने के लिए क्या इस्तेमाल करते हैं आप, ठीक है ना। टर्बिडिटी मेजर करने के लिए turbidity rod, Jackson's turbidity meter, Bailey's meter, Nephelo's meter, ठीक है ना। ये चार हमारे पास डिवाइस हैं। हालांकि अगर बात की जाए तो जैसे कि मैंने आपसे डिसॉल्व सॉलिड्स के बोला तो ग्रेविमेट्रिक टेक्निक का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है ना। किसका इस्तेमाल किया जाता है? ग्रेविमेट्रिक टेक्निक। रिंकलर्स मेथड का इस्तेमाल डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन के लिए करते हैं बाबू, किसके लिए? डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन के लिए, ठीक है। The water supply main material that is strong, non corrodible, the most durable but heavy and brittle is copper, cast iron, RCC या फिर स्टील।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, ठीक है। देखिए ये है कास्ट आयरन। कास्ट आयरन एक ऐसा मटेरियल होता है जो कोरोजन रेजिस्टेंट होता है, ठीक है ना, आसानी से कोरोजन नहीं होता, होता है लेकिन आसानी से नहीं होता। ड्यूरेबिलिटी बहुत ज्यादा होती है, हाईली कंप्रेसिव स्ट्रेंथ होती है, पाइप बनाने के लिए, ऑटोमोटिव पार्ट्स बनाने के लिए, मशीन बनाने के लिए, ड्रिल मशीन्स में, ठीक है ना, वो अपना गेट बनाने के लिए, मैन होल्स के कवर बनाने के लिए, ठीक है ना, आपके क्या कहते हैं यूटेंसिल्स बनाने के लिए, फ्लूइड्स कैरी करने के लिए, इन सबको पाइप को ये सब मतलब कास्ट आयरन का इस्तेमाल करते हैं हम लोग, ठीक है। तो कास्ट आयरन, कास्ट आयरन, इस पे बहुत सवाल पूछते हैं एग्जाम में। If the annual average daily demand of the consumption of a city, annual average daily demand जो है वो कितना है, अड़तालीस हजार क्यूबिक मीटर्स है। अच्छे जी। <clears throat> मैक्सिमम आवरली डिमांड पूछ रही है, मैक्सिमम आवरली डिमांड जो होगी वो 2.7 टाइम्स एनुअल एवरेज आवरली डिमांड के बराबर होगी। अब एनुअल एवरेज आवरली डिमांड जो होगी वो एनुअल एवरेज डेली डिमांड को अगर मैं 24 से डिवाइड करता हूं तो यही आ जाएगी, यानी कि 2.7 times annual average daily demand मेरे को अड़तालीस हजार दी हुई है, इसको 24 से डिवाइड करता हूं तो 2.7 टाइम्स चौबीस बटे दो, दो हजार, ठीक है ना, और ये पॉइंट लग जाएगा चौवन और ये दो जीरो, फिफ्टी फोर हंड्रेड है ऑप्शन में, क्यूबिक मीटर्स पर आया चौवन हंड्रेड, चौवन सौ, बहुत अच्छे, चौवन सौ, ठीक है। Pre treatment filtration of water which involves the use of alum is known as chlorination, coagulation, ठीक है ना, अल्ट्रावायलेट रेडिएशन ट्रीटमेंट या फिर सेडिमेंटेशन। आपको ये बताना है आ, कि जो कोगुलेंट है, अरे मैंने आंसर ही बता दिया, ओहो, ठीक है, ठीक है, तो एलम क्या है, एक कोगुलेंट है, इसका पूरा नाम ही बता दो चलो, ठीक है ना। कोगुलेंट एक केमिकल है जो कि फ्लॉक्स डेवलप कराने के काम में आती है पानी में, ठीक है ना। तो इसको हम क्या बोलते हैं, ठीक है ना, इसको हम हाइड्रेटेड एल्यूमिनियम सल्फेट बोलते हैं, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे, ये दिक्कत की बात है बड़ी, जिसको कोई चीज पता होती है ना वो बोल ही देता है, ठीक है, कोई नहीं। <coughs> हाँ जी, temporary hardness in water is due to the presence of, ठीक है ना, आप बताएंगे जीरो हार्डनेस किससे मिलती है आपको पानी में। आ, देखिए टेम्पररी हार्डनेस जो होती है वो कार्बोनेट हार्डनेस होती है, ठीक है ना, वो कार्बोनेट्स की वजह से होती है, ठीक है ना। सल्फेट और क्लोराइड्स की वजह से तो कैसी होती है, परमानेंट हार्डनेस होती है, परमानेंट हार्डनेस होती है, ठीक है। तो कार्बोनेट हार्डनेस को टेम्पररी हार्डनेस कहता हूं, नॉन कार्बोनेट हार्डनेस को परमानेंट हार्डनेस कहता हूं। Non carbonate hardness due to the sulphates and chlorides of calcium और मैग्नीशियम, ठीक है ना। और इसको मेजर करने के लिए मैं क्या करता हूं, मैं वर्सनेट सॉल्यूशन की मदद से टाइट्रेशन करता हूं, ठीक है ना। Eriochrome black T as an indicator इस्तेमाल करता हूं। पानी के अंदर इसके लिए परमिसिबल लिमिट 200 mg पर लीटर और cause of reaction limit 600 mg पर लीटर होती है, ठीक है भाई। 10 ml of raw sewage has been diluted to 1000 ml and 3 mg per liter of dissolved oxygen is consumed of the diluted sample after 5 days incubation at 20 degree Celsius. BOD of the raw sewage. देखो BOD 5 दिन में 20 डिग्री सेल्सियस पर निकाली जाती है, वही दिया है इन्होंने, ठीक है ना। वो होती है भाई साहब dissolved oxygen initially minus dissolved oxygen finally, total volume by initial volume. तो भाई 5 दिन के बाद जो भी इनिशियली और फाइनली का जो डिफरेंस रहा, जो चेंज आया, वो कह रहा है कि 3 mg पर लीटर का आ गया था, तो पहले से दिया हुआ है। टोटल वॉल्यूम जो थी वो 1000 ml की थी, किसमें 10 ml का जब आपने इसके अंदर क्या किया था, सीवेज डाइल्यूट किया था 1000 ml में, तो ये बन जाएगा 300 mg पर लीटर। हाँ 300 ही बनेगा, 300 mg पर लीटर BOD आ जाएगी। बहुत अच्छे Ravi Kumar, RV Kumar. PM10 is also designated as stack, aerosol, RSPM, TSPM। हाँ जी, PM10 को हम और क्या लिखते हैं, particulate matter 10 is also designated as, ठीक है ना, इसको डेजिग्नेट किया जाता है RSPM। क्यों किया जाता है RSPM? क्योंकि ये हमें डिजीज कर देती हैं। हम इसको रिस्पिरेबल सस्पेंडेड पर्टिकुलेट मैटर कहते हैं, क्योंकि ये जब हमारे सांसों के थ्रू हमारे अंदर चली जाती है तो हमें नुकसान पहुंचाती है, ठीक है ना। हमें अस्थमा, ब्रोंचाइटिस जैसी बीमारियां होती है। लेकिन अगर ये PM 2.5 है और ये हमारे अंदर चली जाती है ज्यादा मात्रा में तो, तो लंग्स गई, खत्म। PM10 तो फिर भी कम, क्योंकि इसका साइज बड़ा होता है। PM 2.5 तो सबसे घातक है, ठीक है ना। चलिए RSPM। The density of garbage and rubbish varies in the range of, अच्छी है जी, हाँ हाँ, गार्बेज की ज्यादा होती है, रबिश की कम होती है। देखो गार्बेज की अगर मैं बात करता हूं तो गार्बेज जो है ये एक ड्राई रिफ्यूज है, ठीक है ना, जैसे कि वेस्ट पेपर हो गया, डिकेड फ्रूट्स हो गए, वेजिटेबल्स हो गए, ग्रास, लीव्स, ये जनरली, ठीक है ना। तो इनकी जो डेंसिटी होती है 450 से 900 होती है। और जो रबिश होती है ये जनरल टर्म अप्लाई होता है, जो भी सॉलिड वेस्ट ओरिजिनेट हो रहा है घरों में से, कमर्शियल बिल्डिंग्स में से, ठीक है ना, इंस्टीट्यूशन यानी कि स्कूल कॉलेजेस वगैरह में से, ठीक है ना, तो ये होती है 50 से 400 केजी पर मीटर क्यूब। तो भैया ये बन जाना चाहिए, ये 450 से 900 गार्बेज, रबिश 50 से 400। हाँ ठीक है, very nice, what a busy day. Hmm, ठीक है भाई। IS 1893 2002 is related to dash resistant design of structures, fire resistant, termite resistant, earthquake resistant या फिर साइक्लोन रेजिस्टेंट। क्या कह रहे हो? नहीं बताऊंगा। अरे <laughs> अर्थक्वेक रेजिस्टेंट स्ट्रक्चर्स। मैंने कुछ इंडियन स्टैंडर्ड कोड आपको स्पेसिफिकली बोले हुए हैं याद रखने के लिए, याद रखेंगे। IS 269, OPC 33, 43, 53 grade of the cement के लिए, ठीक है ना। IS 1893 earthquake resistant design के लिए, ठीक है ना। 3370 डिजाइन ऑफ वाटर टैंक या फिर लिक्विड रिटेनिंग स्ट्रक्चर्स के लिए, IS 1343 pre stress concrete के लिए, IS 383 requirement for aggregates के लिए, IS 875 आपके बिल्डिंग स्ट्रक्चर्स की डिजाइन लोड के लिए, जिसमें कि पार्ट 1 जो होता है डेड लोड के लिए इस्तेमाल होता है, पार्ट 2 जो होता है लाइव लोड के लिए इस्तेमाल होता है, पार्ट 3 विंड लोड के लिए और पार्ट 4 स्नो लोड के लिए इस्तेमाल होता है, ठीक है ना। तो ये कुछ इंडियन स्टैंडर्ड कोड आपको खास याद रखते हैं, एग्जाम में रेगुलर पूछे जाते हैं। Elevate the flexural tensile strength of concrete of grade M40। Flexural strength कितनी होती है? 0.7 अंडर रूट FCK। तो 0.7 अंडर रूट 40, 0.7 अंडर रूट 40 लगभग लगभग आपका कितना बैठेगा? 4.42। चेक करिए कितना आ रहा है, 1905। अच्छा 4.14 आ रहा है, तो हो सकता है 14 ही आ रहा हो। नहीं नहीं 4.42 आ रहा था यार, मेरे को सही याद है। तुम यार गड़बड़ करवा रहे हो। मैं इतनी बार जीवन में सॉल्व कर चुका हूं कि मुझे आंसर याद हो गए हैं। अब मैंने कहा जेई की बात पे भरोसा तो करना पड़ेगा, लेकिन यार तुम तो यार भरोसा तोड़ रहे हो यार, ऐसे नहीं चलेगा भाई। हैं? The resultant compressive forces in concrete and compression steel respectively for a doubly reinforced rectangular beam. देखिए उस केस में हम जानते हैं कि 0.36 FCK B into XU into ASC, ठीक है ना, और फिर ये ब्रैकेट में हो जाएगा FSC minus zero point four four seven FCK। अब देख लो इसमें से कौन सा, मेरे को तो इक्वेशन याद हो गई है और ये याद ही होनी चाहिए क्योंकि एग्जाम के अंदर तो भाई आप कोई कैलकुलेट थोड़ी करेंगे इसको बैठ के। ये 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 बी बनेगा।
Perfect, perfect. <coughs> Reinforced concrete beam section, the shape of the shear stress diagram. Shear stress diagram. ये है bending stress diagram, bending strain diagram और shear stress diagram. Shear stress diagram up to neutral axis parabolic होता है और बिलो न्यूट्रल एक्सिस रेक्टेंगुलर होता है। Shear stress diagram, B will be the right answer. ठीक है ना, ये तो अपना बेंडिंग स्ट्रेस डायग्राम है। Two way slab, the torsional reinforcement is provided at mid depth only, top face only, bottom face only, top and bottom face both. Yes everyone. क्या देखिए, टू वे स्लैब के अंदर टॉर्जनल रीइंफोर्समेंट हमेशा टॉप पर बॉटम पर दोनों पर प्रोवाइड की जाती है। आपको नोट बनाकर भी दिए थे यार, हैं क्या कह रहे हो, पढ़ूँगा नहीं? अरे चलिए ध्यान दीजिए, काफी गलत हो रहे हैं answer. In a reinforced concrete compression member, the pitch of the lateral reinforcement is given by minimum of the three of the following except least little dimension, मतलब least little dimension, minimum of the three of the following, pitch, pitch, pitch जो है least little dimension हो सकती है, 300 mm थी, 16 times the smallest diameter of the longitude, 250 mm नहीं था, 250 mm नहीं था जितना मुझे याद है। हाँ, least little dimension 16 times of 5 300 mm, 250 mm नहीं था उसके अंदर, ठीक है ना। ठीक है भाई। Old map was shown with an RF, ठीक है, one by two thousand, the she, the map sheet of the map shrinks with shrinkage ratio, इतना श्रिंकेज रेशियो दिया है बीस बाय बाईस। कहता है कैलकुलेट द करेक्टेड स्केल, यानी कि अब श्रिंक हो गया तो श्रिंक स्केल बताना पड़ेगा। श्रिंक स्केल होता है shrink factor multiply by original scale. Shrink factor दिया हुआ है बीस बाय बाईस और ओरिजिनल स्केल जो पहले का है वो था वन बाय टू थाउजेंड। अभी मेरे को इसको सॉल्व करना है तो मैं ऐसे लिखेगा, इसको रिजॉल्व करके नीचे ले आएगा तो बाईस बाय बीस बना, बीस बटे सौ बना, यानी कि वन बाय बाईस सौ होना चाहिए। तो श्रंक स्केल वन बाय बाईस सौ है, वन बाय बाईस सौ, ए आंसर बनेगा, ठीक है ना, परफेक्ट। कुछ नहीं करना था, श्रंक स्केल को बताने के लिए shrunk factor multiply by original scale कर देना था बस।
What is the degree of accuracy in terms of pacing type of measurement? Degree of accuracy जो है pacing type of measurement, pacing क्या था, आपने लीनियर मेजरमेंट करने के लिए आपने कदम चलकर गिना था कि भैया इतना डिस्टेंस चल के आ गया हूं मैं, ठीक है ना। तो एक कदम कितने का होता है लगभग लगभग आप मुझे बताएंगे। इसमें जो एक्यूरेसी मेंटेन की जाती है वो जनरली आपकी, अ, वन इन वन हंड्रेड होती है, one in one hundred, one in one hundred की एक्यूरेसी हम लोग मेजर करके चलते हैं। ध्यान देने की बात यह है कि इसमें एक स्टेप जो होता है लगभग लगभग पिचहत्तर से पिचासी, पिछहत्तर से पिचासी सेंटीमीटर, एंड ऑन एवरेज हम अस्सी सेंटीमीटर का एक स्टेप लेकर चलते हैं, ठीक है। बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया। In chaining on uneven and sloping ground, direct method is also called the method of. Chaining कर रहे हैं अनइवन या स्लोपिंग ग्राउंड पे तो डायरेक्ट मेथड इसको हम क्या कहते हैं? अनइवन ग्राउंड के ऊपर तो यार हम इसको स्टेपिंग कहते हैं, स्टेपिंग कहते हैं, चेनिंग नहीं कहते, स्टेपिंग कहते हैं अनइवन ग्राउंड के ऊपर, ठीक है ना। In chaining on uneven sloping ground the direct measurement, direct method is also called the method of stepping. इसको मेथड ऑफ स्टेपिंग भी कहा जाता है। सिंपल है, डायरेक्ट है। The conversion of whole circle bearing into quadrantal, zero, नब्बे, एक सौ अस्सी, यानी कि एक सौ सत्तर यहां कहीं होगा, ये आ गया। अभी मेरे को क्वाड्रेंटल में बताना है तो ये लाइन कहां से पास है, साउथ से, ठीक है ना। किसकी तरफ जाना पड़ेगा, ईस्ट की तरफ जाना पड़ेगा, तो साउथ ईस्ट ढूंढ लो, साउथ ईस्ट, अरे सारे साउथ ईस्ट दे दिए, अरे बाप रे। तो ये एक सौ अस्सी होता, ये मैं चल के आया तो मेरे को सिर्फ इतनी वैल्यू चाहिए, तो एक सौ सत्तर डिग्री तीस मिनट माइनस करना है, यानी कि नौ डिग्री तीस मिनट बचा। तो साउथ ईस्ट नौ डिग्री तीस मिनट होना चाहिए, ठीक है, परफेक्ट है, ठीक है भाई। In context with plane table surveying system, which method is being expressed by the following diagram? Okay, ये तो दो टेबल लगा रखी हैं आप, दोनों पे इंटरसेक्शन करा रहे हैं, इंटरसेक्शन मेथड हो गया प्लेन टेबल सर्वेइंग का, इंटरसेक्शन मेथड हो गया, intersection method of plane table surveying, ठीक है ना, डायग्राम से पता चल रहा है। एंगल वेल प्रोफिशिएंट ट्रायंगल बनाने चेन सर्वेइंग में शुड बी, एंगल कितने होने चाहिए भाई? वेल कंडीशन ट्रायंगल जो होते हैं उसमें कोई भी एंगल जो है तीस डिग्री से बड़ा होता है, एक सौ बीस डिग्री से छोटा होता है, है ना। तो greater than thirty and less than one twenty, Yes, perfect, ठीक है। Method suitable for measuring the workability of dry concrete mix having very low workability, यानी कि ड्राई मिक्स, यानी कि जो वेरी लो वर्केबल मिक्स होंगे, वेरी लो वर्केबल मिक्स के लिए जो मैं इस्तेमाल करता हूं वीबी टेस्ट इस्तेमाल करता हूं, ठीक है ना। और कॉम्पैक्शन फैक्टर का इस्तेमाल किया जाता है मीडियम से लो के लिए, स्लम्प का मीडियम से हाई के लिए, फ्लो टेबल टेस्ट का वेरी हाई वर्केबिलिटी के लिए। ये देखिए वीबी टेस्ट का इस्तेमाल वेरी लो वर्केबल कंक्रीट के लिए, ड्राई मिक्स के लिए किया जाता है जिसका स्लम्प वैल्यू 50 एमएम से छोटा हो, ठीक है, ये भी सही है। हाँ, मैच द फॉलोइंग है, स्पेसिफिक ग्रेविटी निकालनी है, Le Chatelier's flask, setting time निकालना है, वाइकट्स एपरेटस, साउंडनेस निकालनी है, ली चैटलियर्स एपरेटस नहीं दिया, साउंडनेस ऑटोक्लेव से भी निकाल सकते हैं, फाइननेस जो है ब्लेन्स एपरेटस, तो भैया ये बन जाएगा two five four one, two five four one, C will be the right answer, C आपका परफेक्ट आंसर होगा, ठीक है ना। हर बच्चे की तरफ से सेशन में एक एक लाइक होना चाहिए। चलिए, मैं काफी बच्चों से ये भी कहता हूं कि हर क्लास की एक रिव्यू जरूर लिखा करिए कमेंट सेक्शन के अंदर क्लास के बाद, ठीक है ना, कि क्लास की क्या रेटिंग रही, क्योंकि देखिए मैं मानता हूं कि जिंदगी में हर किसी को इंप्रूवमेंट की जरूरत होती है और कहीं ना कहीं मुझे भी होगी, कहीं ना कहीं आपको भी है, ठीक है ना। तो आप ज़रूर बताया करिए कि इस क्लास से आपको क्या मदद मिलती है, कैसे आप इससे आ, सीख पाते हैं, ठीक है ना। और इसको एक पाँच में से रेटिंग दिया करिए, जो भी मैं होमवर्क क्वेश्चन देता हूँ उसका आंसर बताया करिए, ठीक है ना। इससे मैं आपको बेहतर जान भी पाता हूँ, ठीक है ना। कई सारे बच्चे करते हैं तो मैं उनका नाम भी जानता हूँ, उनको अच्छे से जान पाता हूँ, उनकी कोई भी बात ईमेल पर आती है तो मैं आसानी से एड्रेस कर पाता हूँ, जिसको नहीं जानता हूँ उसको मैं भी इतना ध्यान नहीं कम दे पाता हूँ। चलिए ठीक है, अभी चैट सेक्शन में अभी तो क्लास चल रही, क्लास के बाद कमेंट सेक्शन में, ठीक है। Specific gravity of building stone should be more than, specific gravity generally वैसे तो एक बिल्डिंग स्टोन की 2.6 से 2.9 के बीच में रेंज कहते हैं हम लोग, लेकिन वैसे 2.7 से ज्यादा होनी चाहिए, ठीक है ना, 2.7 से ज्यादा होनी चाहिए, ठीक है। The carbon content of medium carbon steel is about, देखिए माइल्ड कार्बन स्टील का सबसे ज्यादा पूछा जाता है, माइल्ड स्टील का, तो वो होता है 0.15 से 0.30, तो मीडियम 0.30 से 0.60 होगी। अब 0.30 से 60 वाला जो ऑप्शन है वो इस रेंज में आ रहा है, ठीक है ना, तो ये हो जाएगा। अच्छा 60 से लेकर करीब डेढ़ परसेंट तक चला जाता है तो हाई में चला जाता है, ठीक है ना, डेढ़ तक चला जाता है तो फिर हाई तक चला जाता है वो।
ठीक है। According to I S three eight three दो हजार सोलह maximum quantity of deleterious material, यानी कि जो हानिकारक मटेरियल होते हैं, घातक मटेरियल होते हैं, ठीक है ना, <laughs> except mica in uncrushed fine aggregate, पांच परसेंट, एक परसेंट, सात परसेंट, तीन परसेंट। अब वो अनक्रश्ड भी पूछ सकता है, क्रश्ड भी पूछ सकता है। यस, कई सारे बच्चे बी आंसर कर रहे हैं एक परसेंट, कई बच्चे तीन परसेंट भी कर रहे हैं, कई बच्चे पांच। देखो ध्यान देना, लिमिट ऑफ डेलीटेरियस मटेरियल, ठीक है ना, फाइन एग्रीगेट में पांच परसेंट, ध्यान रखेंगे, फाइन एग्रीगेट में लिखकर बताएंगे पांच परसेंट। कोर्स एग्रीगेट में पूछता है तो अनक्रश्ड फॉर्म में पांच परसेंट, ठीक है ना, क्रश्ड फॉर्म में पांच परसेंट, ठीक है ना। फाइन एग्रीगेट में वहीं पर देखो, कोर्स में क्रश में पांच परसेंट है, फाइन एग्रीगेट में क्रश में दो परसेंट है, ठीक है। तो आप रिपीट कर देता हूं, कोर्स एग्रीगेट में अनक्रश्ड और क्रश दोनों में पांच परसेंट, लेकिन फाइन एग्रीगेट में अनक्रश्ड में पांच परसेंट और क्रश्ड में दो परसेंट। अब देख लो, मैक्सिमम क्वांटिटी अनक्रश्ड फॉर्म में फाइन एग्रीगेट में यानी कि पांच परसेंट, यानी कि आप ऐसे भी आ सकते हैं किसी भी कंडीशन में पांच परसेंट, लेकिन फाइन एग्रीगेट में क्रश्ड कंडीशन में दो परसेंट, बस। दो तो वैसे भी ऑप्शन में नहीं था तो कंफ्यूजन बननी नहीं थी, ठीक है। कितने क्वेश्चन लगा दिए हमने? हाँ जी, ठीक है, एग्जाम का ही क्वेश्चन है ये। नहीं, भगवान के बंदे का सवाल ये नहीं है, वो होता तो मैं खुद ही बता देता, भगवान के बंदे का सवाल होता तो मैं खुद ही बता देता। Insoluble residue in cement should be, हाँ, इनसॉल्युबल रेसिड्यू एक सीमेंट में मैक्सिमम कितना हो सकता है? बीस से पच्चीस परसेंट हो सकता है, बीस परसेंट हो सकता है, दस से बीस परसेंट हो सकता है, लेस देन डेढ़ परसेंट होना चाहिए। हाँ जी, ठीक है ना। 99 क्वेश्चन पे हम लोग पहुंच चुके हैं, बहुत बढ़िया, ठीक है। देखिए इसकी जो लिमिट है वो पांच परसेंट है एक्चुअली में, लेकिन ऑप्शन में पांच परसेंट दिया नहीं है, पांच परसेंट से ऊपर वाले तो फिर ये हो नहीं सकते, तो यानी कि अब मैं एक ही ऑप्शन चूज कर सकता हूं, वो है डेढ़ परसेंट, क्योंकि not greater than पांच percent is the right answer, ठीक है ना। पांच परसेंट से ज्यादा नहीं होनी चाहिए इनसॉल्युबल रेसिड्यू। एक सवाल और भी पूछा जाता है कि मैक्सिमम परसेंटेज ऑफ मैग्नीशिया बता दीजिए, तो मैक्सिमम परसेंटेज ऑफ मैग्नीशिया कितना होता है? छह परसेंट, छह percent maximum percentage of magnesia छह परसेंट, लॉस ऑफ इग्निशन पांच परसेंट। ये तीन केस खे, तीन केस खास याद रखेंगे, ठीक है ना।
वो बता रहा है ये चीटिंग है, आपको ऑप्शन पांच ही परसेंट का बनाना चाहिए था। हैं? एग्जामिनर देखो कंपटीशन कैसे क्रिएट करता है, आप समझ रहे होंगे। ठीक है, चलिए, and the last question for the day, hundred question को हम लोग कंप्लीट करते हैं। Kaolin is chemically classified as siliceous rock, metamorphic rock, calcareous rock, argillaceous rock. Yes everyone. तो केओलिन इज क्लासिफाइड, देखिए केओलिन जो है जनरली ये थोड़ी आर्गिलिशियस होती है नेचर में। कैसी होती है? आर्गिलिशियस, कैल्शियस नहीं होती, आर्गिलिशियस होती है, ठीक है ना। इसमें कुछ amount of alumina with major amount of clay होती है, ठीक है ना। यस, अर्गिलिशियस होती है। Yes, argillaceous, slate, laterite, schist, kaolin, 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 ठीक है भाई, ओके। तो आप लोग मुझे बताएंगे कि अब सौ में से आपके कितने सही सवाल हुए? यस, सौ में से कितने हुए सही भाई? देख रहा हूं भाई मैं सबका, सभी बच्चों की तरफ से सेशन में एक एक लाइक होना चाहिए भाई। और फिर लगेगा तो थोड़े से दो, दो चार सवाल और कर लेंगे, कर लेंगे दो चार सवाल और। कह रहे हैं eighty five, eighty eight, forty five, eighty five, eighty two, sixty one, पचास, बत्तीस, एक कह रहा नहीं बताऊंगा, अच्छा सिक्सटी फोर, ठीक है, seventy one, eighty three, forty eight, sixty nine, thirty two, ठीक है, फिफ्टी एट, सिक्सटी एट, सेवेंटी, ठीक है। अब देखिए कई सारे बच्चों ने काउंट किया कि उन्होंने कितने सही किए। साथ के साथ मैंने ये भी बोला था सेशन की शुरुआत में कि आप ये भी काउंट करेंगे कि आपसे कितने गलत हुए, ठीक है ना। दोनों काउंट करने के बाद आपको ये भी बताना है जब क्लास खत्म हो जाएगी, अभी नहीं, ठीक है ना। आपका फॉर्मेट ये रहेगा कि आप आर कितने सही हुए, कितने गलत हुए, टोटल कितने आपने अटेम्प्ट किए, ठीक है ना, कितने स्किप कर दिए एस के, ठीक है ना। और अपना नेट स्कोर कैसे बताना है, नेट स्कोर होगा आपका जितने भी सही सवाल किए माइनस, ठीक है ना, zero point two five multiply by W, जितने भी गलत हुए, ठीक है ना, वो आपको नेट स्कोर बताएगा। तो नेट स्कोर आपको बताना है कि आपका कितना बना। ये क्लास के बाद हर बच्चे को करना है और क्लास को एक रेटिंग भी देनी है, ठीक है। सबको क्लियर है ये बात? सबको क्लियर है? सबको क्लियर है तो क्लियर लिखकर बताएंगे क्लास के बाद, अभी नहीं, क्लास के बाद बताना है। तुम यार बात नहीं सुनते हो यार, पहले चालू हो जाते हो। क्लास के बाद बताना है ताकि मैं सबके बैठ के आराम से देख तो पाऊं, अभी नहीं देख पाऊंगा यार ऐसे तुम।
ठीक है ना। अब तुम अपना अकेले अकेले कमेंट में लिख कर चले जाओगे तो उससे कोई फायदा थोड़ी है, ठीक है, क्लास के बाद बताना है। चलो एक आध सवाल का जवाब भी और देते जाओ। Paving bricks are prepared from bricks containing high percentage of, तो पेविंग ब्रिक्स जो हम बनाते हैं वो ऐसी बनाते हैं जिसमें रेजिस्टेंस टू एब्रेशन ज्यादा हो, तो उसके अंदर आयरन ऑक्साइड की प्रेजेंस ज्यादा होती है, ठीक है, आयरन ऑक्साइड की प्रेजेंस ज्यादा होती है। Strength of asbestos decreases by dash percent when it is heated to 110 degree Celsius. Asbestos जो है अगर मैं उसको 110 डिग्री सेल्सियस पर हीट कर देता हूं तो उसकी स्ट्रेंथ लगभग 10% गिर जाती है। कितनी गिर जाती है? 10% तक गिर जाती है। अगर 368 डिग्री सेल्सियस पर ले जाता हूं तो 30% तक गिर जाती है। 550 पे ये पूरी स्ट्रेंथ लूज कर देता है और 1550 डिग्री सेल्सियस पर मेल्ट हो जाता है, ठीक है। Which of the following is correct for low heat cement? Low heat cement के अंदर मैंने क्या किया था, लो हीट सीमेंट में मैंने ये किया था कि सी थ्री ए का परसेंटेज कम कर दिया था, सी थ्री एस का भी कम कर दिया था, सी टू एस का बढ़ा दिया था। Suitable for cold weather areas, low heat है तो कोल्ड वेदर में तो वैसे भी दिक्कत करेगा। Heat of hydration reduce by reducing the tricalcium aluminate, हाँ किया तो था। Initial strength is gained is higher, नहीं कम हो जाती है। The cement contains high aluminate percentage age, वो तो हाई एलुमिना सीमेंट में होता है, बी, ठीक है ना। The number of zones in India for classifying allowable moisture content for building timber as per Indian standard are, मैं इंडियन स्टैंडर्ड के हिसाब से टिम्बर को चार जोन्स में बांटता हूँ। कितने जोन्स में? चार जोन्स में, चार जोन्स में बांटता हूँ। पिछले SSC je का पेपर का सवाल है ये, ठीक है ना। जोन वन में ह्यूमिडिटी कितनी होती है? चालीस परसेंट से कम। जोन टू से कहते हैं जिसमें ह्यूमिडिटी चालीस से पचास परसेंट, जोन थ्री में सिक्सटी टू सिक्सटी सेवन परसेंट और फोर में सिक्सटी सेवन परसेंट से ज्यादा, ठीक है, यस। चलिए, और which type of tender is used if only one single firm is invited to provide the required service by quoting the rate? अच्छा, तो देखिए आपने पहले से डिसाइड कर लिया है कि भाई यही फर्म मेरा काम करके देगी, तो मैंने उसी को टेंडर दे दिया। मैंने कहा यार डिस्कस कर ले कितने का करके दे देगा, बात खत्म कर। इसको मैं सिंगल टेंडरिंग कहता हूँ या इसको मैं नेगोशिएटेड टेंडरिंग भी कहता हूँ, ठीक है ना। इसको सिंगल टेंडरिंग के साथ मैं नेगोशिएटेड टेंडरिंग भी कहता हूँ। ये आपके लिए होमवर्क सवाल है, ठीक है। फिर भी आखिरी पॉइंट आप सभी बच्चों को बता देना चाहता हूं इस सेशन का कि जिन भी बच्चों को यहाँ पर पीडीएफ की जरूरत है तो कुछ नहीं करना है, ठीक है ना। अपना सेशन खोलेंगे हम सब लोग, ठीक है ना। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएंगे, अपने AEJEE चैनल पर। ये अपना सेशन चल रहा है, सभी बच्चे इस सेशन को लाइक कर लेंगे और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करेंगे। दूसरी बात ये भी है कि इसके अंदर join Shubham sir Telegram group लिखा है, इसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। इसके अंदर मैंने सभी सब्जेक्ट्स के शॉर्ट नोट्स डाले हैं, सभी सब्जेक्ट्स के ऊपर यहाँ पर क्वेश्चन के पीडीएफ्स डाले हैं, ठीक है ना। आज रात को आप लोगों के लिए इसके अंदर वो भी आएंगे, क्या कहते हैं, नॉन टेक्निकल के भी कुछ पीडीएफ्स आएंगे, और क्या कहते हैं इसके साथ साथ 1500 प्लस क्वेश्चन की भी पीडीएफ डाली है। हिस्ट्री, ज्योग्राफी और पॉलिटी से रिलेटेड पीडीएफ आज आएगी ही आएगी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो एग्जाम के लिए रिलेटेड हैं वो सारी चीज़ें और एग्जाम की अपडेट्स इसके अंदर मिल जाएंगी, ठीक है। दूसरी बात, ठीक है ना, अब टेस्टबुक पर आप AEJEE एग्जाम की जब प्रिपरेशन कर सकते हैं, अगर आपने अभी तक नहीं करी है आने वाले समय के लिए, तो आपको कुछ नहीं करना है, सुपर कोचिंग चूज करना है, उसमें AEJEE एग्जाम में जाना है, ठीक है ना, और चूज करना है AEJEE civil super coaching, ठीक है ना, जिसको हमने अफोर्डेबल बनाने की कोशिश की है, और इसमें सभी एग्जाम का सब्सक्रिप्शन एक ही में मिल जाता है। इट इज लाइक नेटफ्लिक्स, ठीक है ना। इसी के अंदर सारी चीजें इंक्लूडेड हैं, चाहे नोट्स हैं, चाहे बुक हैं, चाहे आपके टेस्ट सीरीज हैं, चाहे आपकी किसी भी एग्जाम की क्लासेस हैं, ठीक है। और बुक से लेके हर चीज है ना। हाँ, ये देखो, विद बुक भी प्राइस दिख रहा है, विदाउट बुक भी दिख रहा है। और अगर आपको सब्सक्रिप्शन लेना है, जैसे कि छह महीने का सब्सक्रिप्शन प्लस बुक, तो 4769 का है। बट हम इसमें क्या कर सकते हैं, मेरा नाम लिखकर इस कोड की मदद से हम क्या कर सकते हैं, इसको रिड्यूस कर सकते हैं। तो S H U B H A M S I R Shubham sir लिख दिया और ये प्राइस पहले से रिड्यूस हो गया, ठीक है ना। तो इस तरह से हम रिड्यूस कर सकते हैं प्राइस को, ठीक है। चलिए, अपना ख्याल रखें। और बुक कैसे ऑर्डर कर सकते हैं ये भी मैं आप लोगों को इसकी एक स्टेप जो है टेलीग्राम ग्रुप में अभी लिख कर दे दूंगा, आप उस स्टेप को फॉलो कर लीजिए। आप सिर्फ बुक ऑर्डर करना चाहें तो सिर्फ बुक भी ऑर्डर कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो अपना ध्यान रखें, अच्छे से पढ़ते रहें, कोशिश करें कि बढ़िया पढ़ना है, इस बार एग्जाम को फोड़ना है, पूरी तरीके से मेहनत करनी है, ठीक है ना। और जितना मेरा डेढ़ महीने में गला बैठाया है उसको सिलेक्शन के फॉर्म में रिजल्ट में वापस करना है, ठीक है। चलिए, so take care for the day, good night, जय हिंद।